कि हम लोग लाइव है और आप उप मुझे Confirmation दोगे कि हम नई एक है क्या है हम लोग लाइव है क्योंकि हम लोग आज कफर नवाले है जबर्दस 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 आपिटल स्ट्रक्ट्चर बट वो शुरू करने के पहले मैं यह पूछना चाहूंगा कि हम लोग लाइव है चुके है कि नहीं प्लीज लेट मी नो yes my friends come on everyone boys and girls come on everyone live and live are we live are we like my friends yes absolutely absolutely we are live we are live good morning good morning everyone तो यहां पर कमेड आ चुके है मेरे साथ जूड़ चुके है सुन्दर बिक्रम आस्था धननजे गुपताब आरगवी नेहा कि येस माई प्रेंट्स किशन प्रियंका हर्श जीया शिल्पी तुपती प्रियंका कल्पना सुमन्था मांसी विकास सेंग येस सो हमारे साथ जूड़ चुके काफी लोग यहां पर सुमन्था पॉल सेंग आज एक दब माहोल गरम कर दो जबर्दस्त होगा मिशन स्रीज नो डाउट अब इट जबर्दस्त होगा मिशन स्रीज मिशन सीरीज को हमें सक्सेस्फुल बनाने के लिए बहुत मज़ा लाना है येस अप्सिलूटली अप्सिलूटली नो डाउट अबोट इससे बहुत मज़ा आता है आपके लेक्चर देखने में थैंक्यू वेरी मज़ तैंक्यू वेरी मज़ येस आयम सुपर्ब हाव यू सुन्दर उजाला गुड मॉर्निंग तो जलिए चलिए जुड़ जाईए हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं कैपिटल स्ट्रक्चर ये टॉपिक के साथ तो गाइद आप सब को पता है कि मिशन स्रीज स्रि जानते ही हो दोस्तों यह देखिए मेरे पीछे जो बैनर लगे है यहां पर लग चुके और रैंकर्स के फोटो इतने सारे अच्छे रिजर्ट्स अगर सीए सीए में में आते हैं यह देखिए सीए में का दो पूरा बैनर भरा हुआ है तो ऐसे केस में no doubt about it कि आपके फ्रें से आपका तो इग्जाम चल रहा है तो मुझे पता है कि आपने YouTube चलेल तो सब्सक्राइब करी लिया है बल एकन भी दबादिया रहेगा वीडियो को कमेंट करना आपको यार रखिये वीडियो में कमेंट करना आपको और बताना है वीडियो के हर कमेंट के you know पर कमेंट कीजिए ताकि वो कमेंट वहीं पर सामने दिखे येस मैं फ्रेंट्स और सबको पॉजिटिविटी मिले कि ये लेक्चर में उनको क्या मिल सकता है आर यू अंडर्स्टैनिंग येस अप्सिलूटली इद मुबारक जावेद आपको भी मुबारक आपका लास ए थांक यू अल्पना थांक यू कल्पना थांक यू कल्पना सॉरी गडा उडा देंगे तर आपके मिशन सिर्यस में यैस माई गार्षी शेचन भाई रादे रादे तो आपको तो पता है कि आप जबर्दस करने वाले हो no doubt about it yes sir और जब time value of money करवाएंगे तो please annuity का concept बढ़िये से थोड़ा revise करवा दीजिए please sir सुवनता थोड़ी late हो गई हो तुम यह हमारे mission series का lecture जो है उसमें already first lecture में हमें time value of money complete कर दिया है और first lecture में ही हमने उसे बहुत detail में कवर किया है concept of annuity को भी बहुत अच्छे से कवर किया है don't worry at all just visit lecture number one of your mission series yes मजा जाएगा आपको GI is saying happy akshetritiya sir yes happy akshetritiya to you guys and your family and friends and everybody around you yes Rakesh Kumar love you man love you चलिए गैस चलिए हम लोग start करते हैं आज का एक अमेजिंग अमेजिंग अपिसोड ओके और उसका नाम है capital structure for you आज है Saturday तो सोचा थोड़ा सा जल्दी प्री कर देता हो आपको एक ही यूना आज लेक्चे ले टॉपिक रखा है आज और तुम्हें शेडल देखा रहेगा तो कल भी एक ही टॉपिक रखा है तो आज एक टार्गेट करेंगे शिद्दत से करेंगे अच्छे से करेंग रखेंगे कि हम लोग 1 hour and 15 minutes में प्री हो जाए आपने सुना नहीं शाहिए 1 hour 15 minutes में हमको प्री होना है येस विद्धाट कॉंसेट विद्धाट लॉजिक विद्धाट टार्गेट लेट्स बिगिन अमेजिंग कैपिटल स्ट्रॉक्चर चैप्टर तो गाइस कैपिटल स्ट अवक्टा एंग कोंपनी अपना इप स्ट्रॉक्चर कर सरफ चिश्ट करती है उसे थे कैपिटल स्टॉक्चर चेपटल स्ट्रॉक्चर डशन विद्धान विट्टा गाईष च्क्या बहन होता है इससीत्चिए स्टॉक्टर एफ्टो sources कौन सी चीज़ का long term funds का दोस्तों business में लगने वाले long term funds का जो mix होता है जो composition होता है उसी को हम बुलाते है capital structure okay guys in other words it refers to the proportion of debt preference and equity in your capital देखिए दो तर्म ध्यान से सुनिये दोस्तों दो तर्म बहुत अच्छे से सुनिये number one term होता है capital employed और number two term होता है capital structure capital employed क्या होता है sir total of all the long term sources of finance debt equity preference सबका total जो होता है उसको आप बुलाते हो capital employed और उसके mix को उसके composition को हम बुलाते है capital structure उसके mix को उसके composition को हम बुलाते है capital structure for example for example आपके लिए ध्यान से सुनिये तो guys suppose for example company के पास 200 लाक रुपे 200 lakhs what is this capital employed sir capital employed है sir ये 200 लाक रुपे है इसमें क्या आ गया इसमें suppose 100 lakh का equity आ गया 50 lakhs का 100 lakhs का equity आ गया 50 lakhs का preference आ गया और बचावा 50 lakhs जो है वो debenture date आ गया ओके तो फिर ऐसे case में आपका 200 lakh को हम बुलाएंगे capital employed और उसके अंदर ये जो 2 is 2 1 is 2 1 का जो proportion है उसको हम बुलाते है capital structure 2 is 2 1 is 2 1 का capital structure है और 200 लाक जो total है उसको हम बुलाते है capital employed I hope सबको समझाए दोस्तों सबको समझा रहेगा दोस्तों थैंक्यू साक्षी थैंक्यू सो मच फॉर्मला सभी क्लियर हो रहे है आपको यस सर सेशन इस ऑस्सम थैंक्यू सो मच थैंक्यू ध्यान से सुना अभी सब लोग ध्यान से सुना अमेजिंग तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ each and every conceptual clarity के साथ examples के साथ सब कुछ लिखा के दे रहा हूँ तो ध्यान से बिलाया capital employed but उसके अंदर कितना equity है कितना debt है और कितना preference है इसका जो proportion होता है 2 is to 1 is to 1 in my example is called as capital structure तो I hope आप सबको capital structure एगदम clear है अब in other words it is a proportion of it is the proportion of debt preference capital and equity capital debt capital preference capital and equity capital उसका जो proportion होता है उसका जो mix होता है उसका जो composition होता है उसको हम बुलाते capital structure ओके यहां तक तो समझ गया सर अब दो टर्म्स है दोस्तों ध्यान से सुनना बहुत important है दो टर्म्स है कि भाई पहला आता है टर्म आपका optimum capital structure वाट इस अब आपके कंपनी के लिए बेस्ट कैपिटल स्ट्च्चर को हम बुलाते है optimum capital structure तो optimum का मतलब होता है जो उस तो best optimum का मतलब क्या हो गया best ओके तो आपके निस भी company के लिए जो best capital structure होता है उसको हम बुलाते है optimum capital structure ओके नाव फिर्ट्स वेंड़ कोस्ट ऑफ कैपिटल सबसे कम होता है और हमारा EPS and market price per share सबसे ज़्यादा होता है हमारा earning per share market price per share सबसे ज़्यादा होना चाहिए value of firm हमारा सबसे ज़्यादा होना चाहिए और हमारा cost of capital सबसे कम होना चाहिए उसको हम बुलाते है optimum capital structure ओके गाइस optimum के अंदर condition बहुत सिंपल है cost of capital कैसा होना चाहिए minimum होना चाहिए cost of capital कैसा होना चाहिए minimum होना चाहिए और उसके साथ-साथ the value of the firm should be maximum the wealth of firm should be maximum and EPS is also maximum earning per share market price per share ज़्यादा होना चाहिए cost of capital अरे cost है ना तो कम होना चाहिए common sense तीनी चीज़े दोस्तो market price per share earning per share and cost of capital cost of capital सबसे कम होना चाहिए earning per share and market price per share common sense से जादा होना चाहिए अगर आपकी company के पास यह हो रहा है due to your capital structure that capital structure is called as optimum capital structure तो भाई साभ यह तो सही है सर अब अब मुझे एक बात बता है कि यह capital structure आप बोल रहें कि optimum होता है okay होता है तो सभी company के लिए optimum capital structure क्या होता है two is to one is to one होता है कि अब ही जो आपने example में लिखाया क्या वो हमारा optimum capital structure था क्या वो सभी company के लिए best capital structure था बिलकुल भी नहीं optimum capital structure सभी company के लिए best capital structure यह सिर्फ एक theoretical concept है यह सिर्फ एक definition wise concept है practical life में two is to one is to one two is to two is to one one is to two is to two कुछ भी ratio, कुछ भी proportion सभी company के लिए best नहीं हो सकता तो optimum capital structure सिर्फ definition wise concept बन गया है हमारे लिए optimum capital structure का हमारे पास क्या है सिर्फ definition है, सिर्फ concept दिया है theoretically तो sir practically क्या होता है sir practically क्या होता है sir practically यह होता है न बिटा कि optimum के जगा word आ जाता है appropriate appropriate प्रफिये मतलब क्या होता है पिर जैसे optimum का capital structure is the best capital structure for all company वैसे optimum का मतलब जैसे आपने संग जाए sir वैसे appropriate का मतलब क्या है appropriate मतलब your company यह company to company differ करेगा जो तेरे company के लिए best है उसको तू बला ले appropriate capital structure जो सबके लिए best है तो उसे बला ले optimum capital structure Optimum Capital Structure तुरिफ theoretical concept है, definition याद रखो, खेल खतम But Appropriate Capital Structure real life में use होता है यह दिखिए लिखा है in real life तो हर company का Appropriate Capital Structure differ करेगा Company to Company, Industry to Industry Okay, तो आपकी company के लिए real life पे जो best होता है उसको बोलते appropriate उसके अंदर majorly 5 ही feature आने चाहिए दोस्तो 5 feature कौन से आने चाहिए सर, आपका Capital Structure profitable होना चाहिए Number 1 आपका Capital Structure क्या होना चाहिए, profitable होना चाहिए सर वो क्या होता है सर, profitable मतलब क्या सर Profitable मतलब Profitable मतलब Return on investment should be more than cost of capital Return on investment should be more than cost of capital Agar cost of capital, let's say for example 12% आपकी company का weighted average cost of capital जिसको कली आपने पढ़ा था, back weighted average cost of capital अगर 12% है तो आपकी company ने earn करना चाहिए Return 19%, 20%, 25% उसको हम बलाते profitable capital structure I hope सबको इतना clear profitability क्या होता है Profitability मतलब मेरा earning जादा होना चाहिए मेरा cost of capital कम होना चाहिए Common sense है, मेरे company में 200 लाक रुपे में ने लाया है उसे invest करकर में कमा रहा हूँ 20% और उसका cost में बेर कर रहा हूँ 12% Very good Sir में उसको कमा रहा हूँ 13% में उसका cost बेर कर रहा हूँ 15% Very bad Cost बेर कर रहा हूँ 15%, 15% और कमारे हो 13% कैसे चलेगा भाई कमाँ तुम 20%, cost पे कर रहा परसंट 13% चलेगा Your return should be more and your cost should be less That is called profitability Okay guys बढ़िया है Yes Thank you so much ऐसी थोरी आपको FM King बोलते है सब सच में हो आप King Thank you so much आपका प्यारे बच्चा लोग सबका इसी वज़़े से यह सब दरजे मिलते है अब फोकस कीजिए ता कि यह concept में भी हम प्रूव कर ले कि आप और हम एकदम तोड़ है आप और हम next level है ठीक है तो आप और हम मिलकर kingdom बनाएंगे पूरा का पूरा ध्यान चैप्टर पे डाल देंगे दोस्तों ध्यान से सुनो appropriate capital structure में पहला concept आता है profitability मैंने आपको detail में बता दिया profitability क्या होता है अब second concept आ रहा है flexibility आपका capital structure flexible होना चाहिए जब जब पैसा raise करना है raise करने का permission होना चाहिए जब जब पैसा repay करना है repay करने का भी flexibility होनी चाहिए इसका मतलब increase and decrease का flexibility आपके हाथ में होना चाहिए तो flexibility किस angle से बोला गया है increase oblique decrease के angle से बोला गया है आपका capital, आप चाहो तब increase कर दो, आप चाहो तब decrease कर दो, that is called as flexibility, जो आपके capital structure में हो, अगर होगी, तो उसक को हम बोलाते है, appropriate capital structure, condition number two, condition number one क्या था सर, profitability, condition number two क्या था सर, flexibility, condition number three क्या है सर, conservation, conservation, मतलब सर, conservative होना है, yes, किसके बारे में conservative होना है sir risk के बारे में risk कोई सा capital लाता है बच्छा लोग risk लाता है debt capital तो debt capital तुम्हारे पास कम होना चाहिए conservation बोलता है debt capital should not exceed a limit should not exceed a limit उसको बोलते है conservation अगर अडानी company थोड़ा conservation रखता तो better होता क्योंकि आडानी company ने अपना debt कुछ जादा ही बड़ा दिया था yes my friends so conservation वहाँ पर picture में आता है conservation बोलता है debt जो है वो कम होना चाहिए debt एक limit के नीचे होना चाहिए उसको बोलते है conservation yes my friends उसके बाद आता है solvency आपका जो appropriate capital structure होता है वो आपकी company के solvency को protect करके रहना चाहिए solvency को protect करना है तो क्या करना है इसका मतलब तेरी company का risk balance करके चलना चाहिए उसके लिए वापस से condition वही आगे conservation फॉलो करना चाहिए solvency का मतलब होता है debt को एक limit के आगे मत बढ़ा हो क्योंकि debt जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो solvency खत्रे में आ जाती है आड़ानी की case में हमने देखा यह तो solvency को क्या करना है हमें protect करके रखना है और उसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों उसके लिए debt को फिर से एक limit के नीचे ही रखना पड़ेगा that is called as solvency protect करके रखना and last one is called as control control का मत्रा बोटा है voting power voting power dilution एक limit तक करना चाहिए जहां तक real owners के पास voting power होती है आज हम लोग बोलते है रिलाइंस किसकी कंपणी है अमबानी की कंपणी है ओके रिलाइंस किसकी कंपणी है णकानी कियो भाई मेरी भी कंपणी है मेरी पास रिलाइंस के 10 से रहें तो मेरी कंपणी होगे रिलाइंस आप भुरी उससर से क्पुछ नहीं होता सर किसने वह बोला नहीं होता है डश शेर मेरे पास है मेरे पास डश Youristen का voting power है मगर वह अलग बात है कि 10 shares Reliance के total shares के 0.00000 किते percent रहेंगे पता नहीं मुकेश अमबानी कि वो company है Reliance Industries because उनके पास maximum stake है उनके family के साथ मिलकर उनके पास maximum stake है तो ये stake dilute नहीं होना चाहिए ओके आप 100% shares तो नहीं रख सकते हो company के मगर कम से कम 50 आना बहुत रख सकते हो तो उसको बहते है एक control control मतलब होता है voting power तो company का voting power जो है वो dilute limit तक ही करना चाहिए उससे बुलाते है उससे बुलाते control येस बाइप्रेंट्स आपसुलूटली समझा यहां तक तो कितने concept हो गए कितने concept हो गए आपके पास आपके अप्रोप्रियेट capital structure में number one profitability returns जादे होने चाहिए cost कम होना चाहिए number two flexibility जब चाहे तब increase कर दो जब चाहे तब decrease कर तो number three conservation debt debt को एक limit की नीचे ही रखो number four solvency को protect करके रखो उसके लिए वापस से conservation ही follow करना पड़ेगा तुझे और लास्ट लास्ट इस control control एक limit तक ही dilute करो उससे आगे control dilution करोगे तो मुश्किल हो जाएगे क्योंकि आपकी voting power dilute हो जाएगी सच में reliance अगर public limited company होती मतलब आज reliance के अंबानी के पास shares अगर maximum नहीं होते आज अंबानी अगर reliance का decision maker whole and soul decision maker नहीं होता और सच में AGM में public आकर reliance के पैसले करती reliance के लिए क्या अच्छा है क्या गुरा है public decide करती तो सच में reliance ढूब जाता है येस माइफ्रेंड आपने सही सुना reliance ढूब जाता because कोई नहीं कोई expertise दिमाग होना चाहिए पीछे जिनका voting power जादा है और वो company के लिए अच्छे पैस ले ले रहा है इसलिए बहुते control एक limit तक ही dilute होना चाहिए Ambani's, Virla's, Tata's, Adanis ये सब लोगों ने क्या किया है company का maximum stake खुद के पास रखा है इसलिए ये companies इतनी well-known companies yes friends now यहाँ पर five sir concept sir pfcsc ये बोल रहा है pfcsc what is pfcsc is profitability flexibility conservation solvency and control okay guys तो यह था आपका optimum and appropriate capital structure ऐसे बहुत से factors होते ही दोस्तों जो आपकी company के capital structure decide करने के वक्त आपने देखने चाहिए जैसे कि पहला factor होता है दोस्ता आपका nature of industry अगर आप small companies they maximally rely on equity sir equity उनके पास अगर नहीं रहेगा तो loan from friends and relatives ले सकता है मगर bank loan नहीं देगा आसानी से किस आजकल नहींने schemes आती है प्रदानमंत्री यह योजना प्रदानमंत्री वो वो योजना तो उसके तहता आपको थोड़ा बहुत funding मिल सकता है बट maximum funding आपको खुद की जेब से ही करनी पड़ेगी जब आपकी company small scale company होगी तब large scale company हो गई एक बार company बड़ी हो गई तो bank बोलता है अरे sir लोग ने लो sir वही बैंक पीछे लग जाता है दोस्तों जिन बैंक ने आपका application reject किया था कभी तो येस उस वक्त आप debt के लिए आगे जा सकते हो तो debt के लिए आगे का बढ़ सकते हो जबकर आपकी company large scale company है small scale company रहेगा nature of industry small scale रहेगा तो equity nature of industry अगर large scale रहेगा तो debt justation period अगर रहेगा आपकी company का sir ये justation period क्या होता है time required to settle the business उसको बोलते justation period लिखी उदर chart book में लिखी आपने print out निकाला रहेगा अब तक तो निकाला है कि नी print out आपने oh my god कुछ लोग तो सिर्फ soft coffee से पढ़ रहे शायद print out निकालने बोला मैंने आपको print out पैसा खर्च करके print out निकालो सिर्फ 30 पेज़े से यहां पर इसका print निकालोगे तो पूरा इधर चप जाएगा और इधर चप जाएगा तो exam में छापके रहोगे print निकालो भाई किसका वेट कर रहे हो क्या term खतम होने के बाद print निकालोगे आप आपके exam के बाद print निकालने वाले हो अगले exam के लिए जिन लोगरे print ने निकालोगा तो आज के आज print out निकालोगे याद रखिए justation period का मतलब बता है time required to settle the business जब time required to settle the business रखता है कोई भी बिजनेस को सेटल करने के लिए suppose 6 मेने 8 मेने साल बर लग जाता है उस period को बोलते justation period उस period में तुम debt prefer करोगे या equity प्रेफर करोगे बताइए मुझे जल्दी से जल्दी से जल्दी बताइए दोस्तों मुझे come on everyone बताइए मुझे debt प्रेफर करोगे कि equity प्रेफर करोगे आपको प्रेफर करना चाहिए equity आपको justation period में प्रेफर करना चाहिए equity सर ऐसे क्यों सर equity क्यों प्रेफर करेंगे सर because equity के साथ commitment नहीं होता है fixed rate of dividend देने का commitment नहीं होता है याद रखिये अगर आप debt issue कर लोगे तो आपको fixed rate of dividend देना पड़ेगा interest देना पड़ेगा fixed rate of interest कैसे दोगे आप आपका तो business अभी तक settle हो रहा है न तो fixed rate of interest कैसे दोगे आप yes my friends very good answers equity equity बोल रहे हैं सब लोग very good तीसरा पॉर्ट बोलता है certainty of profit अगर तेरे बिजनेस में certainty level profit का ज्यादा रहेगा तो देट ले अगर तेरे बिजनेस में certainty of profits कम रहेगा न तो equity के लिए जा पपस से लॉजिक वही है देट के साथ commitment आ जाता है fixed rate of interest का equity के साथ dividend का commitment नहीं होता है तो अगर तेरा certainty अगर कम रहेगा तो फिर commitment कैसे ले पाओगे commitment अगर नहीं लेना है तो क्या करना पड़ेगा एक विटी के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा commitment नहीं रहेगा वहाँ पर मगर डेट है तो commitment आ गया यहां पर बोला गया certainty of profits मोर रहेगा तो डेट लेंगे लेगा तो equity लेंगे ओके गाइस next is quantum of ROI अभी अभी बात किया था profitability के बारे में तो अगर quantum of ROI देखेगा ने तो फिर decide कैसे कर पाएगा तेरा return अगर 12% है तो देख पहले return कित्ता आ रहा है और फिर decide कर capital structure में cost of capital कित्ता रखना है क्योंकि 12 से कम का cost of capital चाहिए फिर अगर return तुम्हारा 12% है तो 12 से कम का cost of capital चाहिए तो by default ROI पर नजर जाना चाहिए मतलब quantum of ROI should be compared with cost of funds and obviously भात में भाई cost of funds कम होना चाहिए और quantum of ROI जादा होना चाहिए yes तो यहां पर लिका है दोस्तो ROI should be compared with cost cost should be less ROI should be more cost should be less ROI should be more as simple as this then दोस्तों आता है आपका lending policy of bank bank कभी कभी व्यड बेव करता है बैंक बोता है नो लेलो ली लो लेलो कभी वांग ने कोता नहीं किया बहुत लोन नहीं देते हम लोग हम लोग कम से कम लून देने वाले कभी कभी बोलते है लोन लेलो सर मत funding requirement कि तुमारी company के लिए bank ready है ना हमारी bank चाहतो चिंता किस बाती है loan ले लो sir कभी-कभी तो एकदम liberal है कभी-कभी तो एकदम strict है depend करता है RBI उपर से क्या बोल रहा है उपर से अगर RBI बोल रहा है expansionary policy तो यह लोग बोलते है loan ले लो sir liberal policy वो सवक्त तुमने date बढ़ाना चाहिए debt लेना चाहिए because bank पीछे पड़ा है इसका मतलब debt लेने का cost कम है hassle कम है easily loan मिल जाएगा time पे पैसा तेरे bank account में आ जाएगा तेरा business आगे बढ़ पाएगा इसलिए liberal policy रहेगा RBI expansionary policy follow कर रहा है तब तुमने loan लेना चाहिए but RBI contractionary policy भी follow करता है depend करता है inflation case है तो RBI अगर banks को बोल रहा है loan कम करो तो bank तुमको बोलता है loan मांगने मता ना भाई बहुत तंगी है उस वक्त bank क्या कर रहा है strict credit policy follow कर रहा है उस वक्त तुमने debt को क्या करना चाहिए कम रखना चाहिए क्योंकि debt का cost जाद रहेगा debt time पर मिलेगा नहीं hassle free तो बिल्कुल नहीं मिलेगा बहुत तकलीफों को जेलने के बाद पैसा देगा bank ऐसे case में strict अगर debt रहेगा न तो debt नहीं चाहिए liberal लेगा न तो हम debt लेंगे yes yes my friends lastly monetary and fiscal policy of government monetary policy तो RBI का होता है yes बिल्कुल सही है fiscal policy के बाद में बात चल रही है government का हких Row अब भी अपने उपर lending policy पढ़ा हूँ तो गैस टैक्सेशन पॉलिसी देखना बहुत जरूरी होता है जैसे कि आप सबको पता है कुछ सालों पहले दिर वाज़ा कॉंसेट ऑफ डिविदेंट इस्ट्रिबिशन टैक्स जिसकी वज़े से तेरा कॉस्ट ऑफ इक्विटी महेंगा हो रहा था कॉस्ट ऑफ प्रेफरें इंकम टैक्स का 1150 स्क्रैप कर दिया और फिसकल पॉलिसी बदल गई टैक्सेशन पॉलिसी बदल गई और आज की डेट में चार सालों से तीन सालों से दिर इस नथिंग कॉल्ड अज डिविदेंट इस्ट्रिबिशन टैक्स सो ऑब्यस सी बात है कंपनी का कॉस्ट ऑफ इक् है और कॉस्से इक्स टॉबड शिम बनीट कर रहे कंपनी च्टेशन पॉलिसी पॉलिसी अरकासी िच्टीब मेद घर्टिबट से अरकांस्य नौन दिटिटधिव पढ़ाई के लिए भगा दिया नहीं दिया केशन बाही एक दिन तू पढ़ ले और बैंक तेरे पास आएगा लोन ले लो बोले तू भगा दे मत लेना यह होता बाद्ला पर इतना पैसा कमा कि bank बोलेगा loan लेडो तू बनने का नहीं चाहिए और वो सब possible है इस पढ़ाई के power से पढ़ाई के लिए loan मांगा था ना नहीं दिया ना अब पढ़कर ही पैसा कमाएंगे याद रखना ये बात Yes Now friends, coming to main consideration ये जो consideration पढ़े थे ये तो consideration है कितने consideration है ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 Excuse me, sorry But last consideration है consideration number 7 जिसको बोलते है major consideration major consideration क्या है इसके बारे में आज़री हमने chapter 1 में बात कर लिया था risk, cost and control तो equity capital का risk जो है सबसे कम होता है ये देखिए equity capital का risk सबसे कम है debt capital का risk सबसे जादा होता है देखिए debt capital का risk highest है और preference उन दोनों के बीच में आता है इसको बोलते है moderate risk right chapter 1 में पढ़ा था हमने ये as far as the control is concerned control dilution सर्फ equity के case में होता है जब आप precious issue of equity करोगे तो ही तो नए लोगों को voting power आएगा तो इस case में इकविड के case में control is dilution लिखा हुआ है चंड्रोल इस काuse है preference के case में control dilution नहीं होता है debt के case में control dilution नहीं होता है क्योंकि preference share orders और dementia orders को voting power नहीं होती है preference share orders को voting power सिर्फ उनी के matter रेटेर होती है याद रखिए general voting power नहीं होती है इसलिए non diluted, non diluted लिखा हुआ है, yes, as far as the cost is concerned, cost, तो equity capital का cost सबसे साधा होता है, तो दिखिए दोस्तो, equity capital का cost सबसे साधा है, क्यों sir, non tax deductible है, जो dividend दे रहे हो, tax deductible नहीं है, और दूसरी बात दोस्तो, सबसे important बात, जो equity होती है, उसके case में, आप जो payment कर रहे हो, वो amount जो है, वो भी fixed नहीं, rate fixed नहीं है, तो their expectations are always high, because they are the real owners of company, whereas, date के case में लिखा हुआ है, कि cost सबसे कम है, number one reason यह है, दोस्तों कि वो real owners नहीं है, उनके expectation fixed है, और दूसरी बात, जो amount उनको आप पे कर रहे हो, वो interest है, जो P&L debit होगा, P&L debit होगा, और net profit कम होने की बज़े से, आने वाला tax जो है, वो भी save होगा, yes my friends, automatically, उसका cost सबसे lowest हो गया, as far as the preference is concerned, वापस से moderate picture में आ जाएगा, इसलिए moderate लिखा हुआ है, yes my friends, यह सब चीज़े हमने chapter 1 में cover की थी, अब बस हम revision के तौर पे देख रहे हैं, now, यहाँ पर, risk, cost and control है, 7th number का point, इसको बोलते है, major consideration in capital structure planning, लिख लीजिए हमाँ पर चाहिए दू, यह होता है, major consideration, सबसे important consideration, क्या-क्या होता है, risk, cost and control, risk, cost and control, इसको 7th number का point बोल दीजिए, major consideration in capital structure planning, major consideration in capital structure planning, risk, cost and control, very good guys, yes, अब आते आगे, यह बहुत ही theoretical concept है दोस्तो, other consideration in capital structure planning, मतलब भूपर जो लिखिये वो तो में थे, उसके अलावा क्या-क्या देखेंगे, तो legal requirement देखेंगे कुछ है क्या, कोई, legal requirement के साथ-साथ क्या देखना पड़ता है पता है आपको, legal requirement के साथ-साथ, government के policies भी चेक करने पड़ते, legal requirement मतलब आप सबने law में पड़ा रहेगा, कि dividend कब बाट सकते, कब नहीं बाट सकते, उसको बोलते है legal requirement, तो consideration in capital structure planning के वक्त, में लिए आता है legal requirement, कितना पैसा कौन से source से ले सकते, नहीं ले सकते, there are various sections which allows you certain capital, which allows you certain, which doesn't allow you certain capital, तो obviously आपको legal considerations देखना होता है, trading on equity का मतलब होता है, trading on equity का मतलब होता है, return on investment should be more, and cost of capital should be less, cost of capital should be less, return on investment should be more, इसको बोलते है trading on equity, इसी को तो बोलते है favorable financial leverage, favorable financial leverage इसी को बोलते है, इसी को बोलते है profitability in capital structure, यह सब एक ही है, trading on equity, profitability in capital structure, सब एक ही है, ओके, फिर उसके बाद corporate taxation, जो है corporate taxation, मतलब company को लगने वाला tax, वो भी consideration में आएगा, उपर लिखा ही तो था fiscal policy, तो fiscal policy में taxation policy ही तो बात कर रहें थे हैं लोग, और क्योंकि हम company है तो corporate tax की बारे में देखेंगे ना, यह इस company को tax कब बचेगा, company को tax कब ज़ादा लगेगा, obviously यह सब देखते हुए हमने capital structure decide करना चाहिए, government के policies को देखना चाहिए, कब government हमको allow करता है, debenture issue करने के लिए, कब हमको government allow नहीं करता है, यह सब देखना चाहिए हमने, और government policies को ignore करना नहीं चाहिए, period of finance देखना चाहिए, कि हमें short term के लिए पैसा चाहिए, कि long term के लिए चाहिए, अगर short term के लिए पैसा चाहिए, तो short term sources से लेना चाहिए, long term के लिए पैसा चाहिए, तो long term से लेना चाहिए, for example मैं आपको समझाता हूँ, I want to buy machinery, जिसका life है 8 years, machinery buy करना है भाई, 8 साल का life है, bank बोल रहा है, loan लेलो सर्, एक करड का machine है, हम एक करड पूरा दे देंगे, condition एक के साथ, दो सालों में पैसा रीपे करना पड़ेगा, machine का life किता था, 8 साल, bank किता लोन देना, 2 साल, मत लेना, तेरा utilization किता है, लोन के लिए, और तुझे लोन कान सा मिल रहा है, short term, मत लेना, डूप जाएगा company, क्यों सर्, 8 सालों में, जो 8 सालों के लिए, जो पैसा इन्वेस्ट करोगे तुम, तुम्हें क्या रगता है, 2 सालों में तुम्हारा, पूरा machinery का cost recover होने वाला है क्या, possible ही नहीं है, तो कभी भी अगर पैसा long term के लिए, इन्वेस्ट करना था, 8-8 सालों के लिए, तो लोन भी तो long term लेना चाहिए था, और अगर पैसा short term के लिए, working capital के लिए इन्वेस्ट करना है, तो दो सालों का लोन ले लो, समझा, तो short term लोन लोगे, short term जगा invest करो, long term लोन लोगे, long term की जगा invest करो ले, that is the whole logic, भावी का अच सर theory कहां से करें सर, भावी का theory हम भी यहां से कर रहे हैं, तुम भी यहीं से कर लो theory, यह तुम्हारा shortcut theory है, इस pages में सब कुछ कवर होगा, practical भी और theory भी, बट अगर तुम्हें detailed theory करनी है, तो फिर obviously तुमको study matter, रफर करना पड़ेगा, या तो मेरा textbook रफर करना पड़ेगा, yes, then nature of investors, investors कैसे poor है, या rich है, पहले वो देख लो, अगर rich customer, आपके investors रहेंगे न, rich investors रहेंगे आगर आपके, तो obviously उनको dividends की जरुद नहीं है, उनको तुम dividend दो मत, उसका पैसा तुम retain करते जाओ, retain करते जाओ, retain करते जाओ, और reinvest, reinvest करो, business में reinvest करो, reinvest करो, और पटाफ़पड ग्रोथ लाओ, तो जितना तू retain करेगा, मतलब बी जितना जादा रहेगा, उतना तेरा ग्रोथ भी जादा होगा, उतने share price बढ़ेंगे, फटाफ़ट पटाफ़ट, और company का पैसा, investor का पैसा फटाफ़ट बढ़ेगा, अगर वो company के investors rich रहेंगे, dividend मत देना, उनका capital appreciation करते जाना, क्यों सर उससे क्या होगा, एक तो dividend देगा, तो income from other source में charge होगा, 30% के उपर surcharge, super surcharge, क्या-क्या लगेगा पता नहीं उनको, और अगर तुमने dividend नहीं दिया, तो ये सब उनको नहीं लगेगा, बट जब shares price बढ़ जाएंगे, और उनको पैसों की ज़रत है, तो वो shares को बेज देंगे, shares को बेज देंगे, तब भी तो tax लगेगा sir, yes लगेगा, long term 10% से, short term 15% से, वह नगे tax planning, समझे, अगर poor आपके poor है, investor आपके poor है, तो उनको और livelihood के लिए, bread and butter के लिए, obviously उनको income की ज़रत होती है, उस वक्त तुमने dividend देना चाहिए, but अगर तुमारे investors rich है, तो dividend देने की ज़रत नहीं है, right, तो nature of investors पर depend करता है, आप equity से पैसा किता रेज करोगे, debt से पैसा किता रेज करोगे, सब कुछ, उसके बाद, next is size of company, अभी अभी उपर अपने बोला small skill, या अपने बो दिया large skill, small skill रेगा, equity ले लो, bank के पास मज जाना, large skill रेगा, bank के पास जा सकते हो, loan ले लो, उपर बात किया था अपने, size of company, timing of approach बहुत matter करता है दोस्तो, आप bullish market में, target कर रहे हो, new equity shares के लिए, या bearish market में कर रहे हो, market bullish है या bearish है, बहुत important है, अगर market bullish है, उड़ता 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 बढ़ता market है, उस वक्त, कोई भी company रेने दो, IPO बिग जाते, airy-gary company के भी IPO बिग जाते, तो timing सही होना चाहिए आपका, और अगर market bearish है, तो IPO मतला ना, क्योंकि subscription खत्रे में आ जाएगा, yes my friends, so timing is very important, bullish market में कभी भी shares issue करना चाहिए, bearish market में नहीं करना चाहिए, reason बहुत simple है, investors का अधीकतर पैसा, already loss में, और तुम ला रहे हो नए IPO, बोर रहे हो इसमें भी invest करके, कि और पैसा गमा दो, क्यों invest करेंगे वो लोग, अगर market bullish है, तो already उनका पैसा double, triple हो चुका है, और तुम बोरे हो यह देखो IP हो, वो बोरे चला, लगा देते पैसा, इधर भी double कर देंगे, mindset game होता है दोस्तो, जब bullish market होता है नहीं, तो positive mindset होता है, जब bullish market होता है, तो negative mindset होता है, yes, so mindset matters a lot, so that is called timing of approach, manual vulnerability का मतलब होता है, अगर आप debenture issue करना चाहते हो, तो यह मत बोलिए debenture issue करना है, यह बताइए, readyable debenture issue करना है, irredyable करना है, आपका convertible debenture issue करना है, non convertible debenture issue करना है, आपके बास बहुत सारी choices है, preferences के लिए, वापस से readyable preferential करना है, irredyable करना है, convertible preferential करना है, non convertible preferential करना है, आपके बास वहाँ पर भी बहुत सारी choices है, तो आपने देखा है, types of debentures इतने सारे होते हैं, types of preferences इतने सारे होते हैं, सब options को evaluate करने के बाद आपके investors को अच्छा choice दोगे तो आपका security easily market में बिग जाएगा और पैसा रवेस करकर ला लोगे अगर आप options study करोगे तो सही option पर arrive करोगे उसको बोलते है manual vulnerability manual vulnerability का मतलब होता है options यस द्यापन से बोल रहे हैं सब्सक्राइब करता है कि आपके शेयर इंवेस्टर्स जो है और रिच पूर दोनों आप समझ दो बात को तो आपके शेयर प्राइज पर डिपेंड करता है कि आपके शेयर इंवेस्टर्स जो है और रिच कैटेगरी के या पूर कैटेगरी के या देखिए सब्सक्राइब करता है यहां पर इसलिए तो मरेफ जो है डिविडेंड देता नहीं है मरेफ डिविडेंड दो तीन तीन रुपे दिया है स्रिफ यहां पर बोल रहें कलपना बोल रहें सर प्राक्टिकल नहीं होगा न सब कोई यहां पर जो है सिर्फ ठेहरी डिसक्स ने और पर वी दिक्क्त आती है तो मेरा पिछला कर लिए आपका कोई भी डाउट रहेगा सब सौल हो जाएगा प्रैक्टिकल पार्ट की अतर यहाँ पर जो है सिर्फ त्योरी डिसकस नहीं हो रहा है त्योरी के साथ सब प्रैक्टिकल भी डिसकस हो रहा है जैसे कि आज ही कवर करने वाले हम लोग अब भी दस मिनिट बात एन पांच मिनिट भी नहीं पांच मिन में चालो होने वालिए यस अब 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 कर आपके लिए तो फ्लेक्सिबिलिटी शुड भी पॉर इंक्रीज अब लिक डिक्रीज ऑड़ी डिसकस्ट परपस आप इनसिंग बहुत इंपोर्टेंट है रेविन्यू ज र हτε खाहे रहेगा थो एकुल्दी से पैसा लाना रिजल्व एंशर प्लस के पैसा लाना में रिजल्स पॉर्श इंडिन्यू च्टिपैसे पैसे अगर तुम्हें temple बनाना है factory premise में अगर तुम्हें meditation hall बनाना है factory premise में ताकि आपके employees आपके workers को मन की शांती रहे और उनका productivity maximum आए तो ऐसे case में न दोस्तो that is called as non revenue generating क्योंकि वहां से पैसा आने वाला नहीं है वहां से लोगों को शांती मिलेगी productivity production में आएगी तब पैसा नहीं बोलते है उसको revenue generating नहीं बोलते है तो non revenue generating आइटम हो meditation hall temple ऐसी चीज़ी बनाना तो ऐसी चीज़ों के लिए कौन सा पैसा यूज करोगे रिजर्वस वाला पैसा यूज करो क्यूंकि commitment नहीं रहेगा फिर रिजर्वस नाम से समझता है एक्स्ट्रा पैसा है वह पैसा व वह देखकर आप decide करोगी कि debt से पैसा लाना या equity से पैसा लाना है अब फ्यूचर में 2-3 सालों तक growth कम दिख रहा है तो equity से पैसा ला लो तू रंद ग्रोथ दिख रहा है तो debt से पैसा ला लो उसको बोलते है future growth ओके फिर आता है requirement of investors investors का requirement कैसा है investors को you can say bread and butter के लिए पैसा च interest fixed income में तो no doubt आपने क्या करना चाहिए debt issue करना चाहिए बड़ आपके investors को interest capital appreciation में आपके investors को interest capital appreciation में तो उस case में आपने equity issue करना चाहिए उनको तो डिपेंड करता है market में कैसी position है अगर market में recession रहेगा न तो उनको fixed income चाहिए debt issue कर देना आप बट अगर market में बहुत ज़दा you know you can say favorable face चल रहा है किसी को income regular income की ज़रत नहीं कि हर किसी का धंदा अच्छा चल रहा है हर किसी का business एकदम जबर्दस चल रहा है तो ऐसे case में आपने क्या करना चाहिए आपने capital appreciation का target करना चाहिए और equity issue करना चाहिए आपके investors को अगर regular fixed income की ज़रत नहीं है तो आपने equity issue करना चाहिए capital appreciation की ज़रत है तो equity issue करना चाहिए अगर fixed income चाहिए तो debt issue करना चाहिए ओके तो requirement of investors सोचो for example आप मेरे सब्सक्राइब मेरी शॉप है रेडिमेट गार्मेंट्स की आप मेरे शॉप पे आए मुझे बोते भाया एक अच्छा टीशिट दिखा दो और मैंने आपको बोला यह सर और वहां गया और जीन्स निकाला और जीन्स दिखाए सर देखिए पंटास्टिक है आप बोलोगी यह तो अच्छा है मगर मुझे टीशिट चाहिए मैंने बोला ओके वहां गया कुड़ता पैजामा निकाला और आपको बता लो यह देखिए कुड़ता पैजामा तो आप बोलोगे क्या पागल से इसमें नहीं यह यहां यह दुकान से बाहर और इंडेलेल स्रस ओंकम की जरुत है फिक्ट इंकम की जरुते तप्सक्रिशी टेट इंस्ट्रूमेंट बेचओ जल्दी बिगग जाएगा आप समझने बात को और वही कहीं पर भी fixed income की जरुत नहीं है लोगों को तो उस case में मैंने बेचना चाहिए equity तो requirement of investors समझना बहुत जरूरी होता है तो अमझे and last आता है marketability मतलब advertisement दोस्तो marketability करना आना चाहिए अपने instruments को बेचने आना चाहिए अपने को advertisement campaign वगरा run करो जबरदस तरीके से दिरो दिमाथ में लोगों के चाह जाओ आपकी securities लोगों ने buy करने के लिए तड़पना चाहिए बोलना चाहिए भगवान प्लीज कुछ share देदो IPO में भगवान मैंने इतने apply किये lots एक lot तो लगा दो आप लोगों ने बोलना चाहिए इतना curiosity पैदा कर दो कहसे होगा marketability से होगा yes my friends तो marketability very important advertisement very important अगर securities बेच रहे हो तो पहले लोगों को तड़पने दो securities buy करने के लिए उसके लिए advertisement करो हवा करो कुछ के securities की पहले एक बार market में हवा हो जाएगी न तो subscribe क्या ओवर सब्सक्राइब हो जाएगा 10 ताइम 20 ताइम that is called as marketability yes तो यह main requirement होते हैं दोस्तों अब अब आते हैं दोस्तों overcapitalization undercapitalization बहुत सिंपल भास्ता में समझा देतों मैं आपको overcapitalization क्या होता है और undercapitalization क्या होता है अगर मेरे पास जर्वस्ते ज्यादा पेसा है उसे बोलते ओवर capitalization और अगर मेरे पास तो जरुरस से कम पैसा है तो उसे बोलते undercapitalization understood क्या वोला सर फिर से एक बार सर overcapitalization जरुरस से ज्यादा पैसा अांडर undercapitalization undercapitalization जर्रस से कम पैसा याद रखिये undercapitalization is okay एक बार का less dangerous है overcapitalization more dangerous है देखिये यहां लिखा है undercapitalization should be considered less dangerous but both the situations are bad and every company should strive to have a proper capitalization मतलब ना undercapitalization undercapitalization बहुत खतरना कोता है capital structure को करना पड़ता है undercapitalization बहुत खतरना कोते हैं मतलब दोनों खतरना गते बट अब अबेर्च लेश्व कहते हैं और और उहीं के पैस कमपनी कि पास रेमेडि क्या होती है undercapitalization जरूं से ज़्यादा पेसा अगया overcapitalization I hope दोनों टर्म से एकड़म कलियर है undercapitalization and overcapitalization अब दोस्तों आते हैं हम practical part यह सब था theory यह सब था theory part अब आते है practical part पर इस chapter के अंदर practical part सबर्दस तरीके से आपका CMA institute पूशता है तो practical पर ध्यान दीजिए बहुत इंपोर्डेंट है general assumptions for capital structure theories what is this all theories के लिए general assumption all theories के लिए general assumption कौन से theories है सर चार theories है दोस्तो and I approach and OI approach traditional approach mm approach इन चारों के लिए जो assumption है वो यहाँ पर दिये हुए है क्या क्या assumption है सर एक बार पढ़ लेते पहला assumption लिखा है there are only two sources of finance पहला लिखा equity debt और दूसरा लिखा equity मतलब there are no preferences as far as the चार theories are concerned यह जो अभी अभी चार theories का नाम पढ़े न आपने यह चार theories के अब तक याद रखिए याद रखिए यह चार theories के अब तक न आपके पास दो ही sources है या तो debt या तो equity preference बिलकुल allowed नहीं है दूसरी बात आप आपका capital employed change नहीं कर सकते हो what is the capital employed meaning sir capital employed का meaning था कि आप आपका total capital employed मतलब debt equity preference सबका total जितना भी total पैसा आपकी company में आया वो total वो नहीं change कर सकते हो फिर क्या change कर सकते है उसका capital structure change कर सकते हो capital structure change करना मतलब क्या सकते हो उसका mix और उसका composition आप change कर सकते हो, अगर आपके बास 200 lakh रुप है, तो आप equity से पूरे 200 lakh लाँ सकते हो, 100 lakh equity से लाँ सकते हो, 100 lakh debt से लाँ सकते हो, 50 lakh equity से लाँ सकते हो, और 150 lakh debt से लाँ सकते हो, कुछ भी proportion कर सकते हो, 200 का proportion आप decide कर लो, debt से कितने लाना है, equity से कितने लाना है, आप decide कर लो, but 200 lakh को change नहीं कर सकते हो, उसको बोलते है, capital structure cannot be changed, but capital, sorry, capital employed cannot be changed, but capital structure can be changed, मतलब तुम 200 lakh को change नहीं कर सकते हैं, 200 lakh के composition को change कर सकते हो, I hope सब को समझा है, now, no retainer नहीं, यहाँ पर बोला गया है, जितना कमाएंगे, पुरा distribute कर देंगे, no retainer नहीं, समझा क्या आपको, company बस कमाया, distribute कर दिया, next year कमाया, distribute कर दिया, no retainer नहीं, जितना कमाई हो रही है, उतना dividend बाट रहे हो, means, your net income is your dividend, net income मतलब income available for equity shareholders होता है, उस मेंसे तुम dividend बाटते ह और कुछ retain करते हो, यहाँ लिखा है no retainer नहीं, तो कुछ भी retain नहीं करना है, पूरा dividend बाट देना है, okay, and then, उसके बाद लिखा है no losses, no losses का मतलब क्या हुआ, no losses का मतलब हुआ, कि company सिर्फ profit ही कमाएगा, losses बिलकुल भी नहीं होंगे, उसको बोलते है no losses, no change in fixed cost of operation, आप सब को पता है, कि हमने leverage में क्या पढ़ा था, leverage में पढ़ा था operating part, leverage में पढ़ा था financial part, यह लोग बोल रहे कि तू तव तेरा capital structure change कर सकता है, मतलब तू तो तवरा operating का fixed cost change नहीं होगा operating का fixed cost change नहीं होगा, no change in operating fixed cost, मतलब safe, less variable cost contribution, less fixed cost EBIT, EBIT तक का part सेम रहेगा, फिर क्या change होगा सर, अगर तू capital structure को change कर रहा है, debt equity को change कर रहा है तो EBIT के नीचे का part change होगा इसलिए दोस्तो, इस chapter में आपके अधिकतर answers की शुरुवाद जो है अधिकतर answers की शुरुवाद जो है वो EBIT से होगी अधिकतर answers की शुरुवाद जो है वो EBIT से होगी, क्योंकि तुमारा operating part में कोई बदलाव नहीं आएगा no taxes, ना personal tax है, ना corporate tax है, no taxes कहां से दुनिया में जी रहे इंडिया में रहेकर बोल रहें, no taxes बट कोई बात नहीं, assumption तो assumption है ओके, तो no tax बोला है ओके, no tax, उसके बाद बोल रहें no difference in investors expectation investors कोई जाधा, कोई कम expect नहीं करेगा, हर investors same rate of return expect करेगा तभी तो हम केई निकाल पाएंगे यह assumption किसलिए दिया हुआ है 4K I watch it I found on this web यह वो, पता नहीं, अचाहन से I watch on हो जाता है, फिर off हो जाता है शांत रहेंगे बाबा yes 4K, what they are saying what they are saying 4K कि no difference in investors expectation तभी तो केई निकाल पाओगे आप क्योंकि दोस्तों, अगर मेरा एक investor 10% expect कर रहा है, तो मेरा केई 10% है, दूसरा investor 14% expect कर रहा है, तो मेरा केई 14 पे jump हो जाएगा, तीसरा investor 4% expect करेगा, तो मेरा केई 4 पर आजाएगा यह बोल रहें, ऐसा नहीं होगा, ऐसा संभव नहीं है, हर investors का rate of return जो वो expect कर रहे है, return from company, वो सेम है, तभी तो जाकर केई सभी का सेम आएगा yes now, अब ऐसे case में दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं, आपका capital structure theories, capital structure theories के दो classification है, पहला classification बोलता है कि आपका capital structure जब आप change करते हो, तो उस ते आपका के change होता है, capital structure, क्या लिखा है affects WAC, और दूसरा जो capital classification है, वो क्या बोलता है सर, capital structure does not affect WAC, capital structure की वज़े से आपका WAC change नहीं होगा, first बोलता है, WAC change होगा, second बोलता है, WAC change नहीं होगा, yes, दो classification है, WAC change होगा बोलने वाला अप्रोच है, NI अप्रोच और ट्रडिशन अप्रोच, WAC change नहीं होने वाला अप्रोच है, NOI अप्रोच और MM अप्रोच, WAC change नहीं होगा, कौन बोल रहा है NOI बोल रहा है, MM बोल रहा है WAC change होगा, यह कौन बोल रहा है NI बोल रहा है, और traditional बोल रहा है तो देखते हैं, दोस्तों, एक एक करकर यह theories को, सबसे पहले NI theory की बात करते हैं, सबसे पहले आते है, Net Income Approach पर Net Income Approach, यह रहा मेरा Net Income Approach Yes, my friends Net Income Approach ने क्या किया General assumptions के अलबा, और कुछ assumptions यहां पे लिखे हुए, सबसे पहले बोला है, KD is equal to debt capitalization rate, very good, capitalization rate का मतलब होता है, cost of capital तो debt capitalization का मतलब होता है, debt का cost of capital ओके, यह तो हमको पता ही है KD का मतलब होता है, equity capitalization rate, बिल्कुल सही है, cost of equity then, KD is always less than KD यह logic क्या बोल रहा है KD, जो है KD, cost of debt, वो हर बक, cost of equity से कम रहेगा, बिल्कुल सही assumption है क्यों कम रहेगा सर KD के case में debt आता है, debt जो है debt fixed, equity के case में उनके expectation ever rising because they are the real owners और दूसरी बात उनको dividend जो दिया जाता है, वो tax deductible नहीं है तो obviously, दो reason की वज़े से KD कभी भी कम रहेगा KD कभी भी जादा रहेगा, इन्होंने कोई reason specify नहीं किया, सीधा आपको वो दिया assume कर लो KD कम है और KD जादा है मगर यह assumption बहुत realistic assumption है last assumption, यहाँ पर लिखा है last assumption, last assumption क्या है KD and KD remains constant for all debt equity mix KD and KD remains constant for debt equity mix मतलब क्या हुआ सर इसको underline कर लो, इसको star mark कर लो यह बहुत important assumption है दोस्तो यह assumption क्या बोलना चाहता है सर, नहीं समझा सर, यह assumption कुछ बोलना चाहरा है सर, नहीं समझ रहा है सर, बताइए सर एक बार assumption क्या है, assumption यह दोस्तो कि debt equity change करने के बाद आपका cost of debt same रहेगा मतलब तुम 10% debt low, 70% debt low 90% debt low अगर तुम्हारा bank बोल रहा है 9% से मिलेगा तो आपको debt 9% से ही मिलेगा तो तुम्हारा capital structure में debt 10% है debt 20% है debt 80% है तो भी तुम्हारा cost of debt percentage वाइस 9% है तो 9% ही रहेगा ओके, केडी जो है केडी वो उपर रहेगा और वो भी constant रहेगा और उसका rate अगर 14 बोला है तो 14 का 14 नहीं रहेगा हरवत 14 रहेगा yes, that is called as K and KD both remaining constant तो अब ऐसे case में जितना तुम X-axis पे आगे बढ़ोगे इस side, उतना तुम debt को ज़्यादा बढ़ाओगे और equity को कम करोगे, debt को बढ़ा रहे हो equity को कम कर रहे हो, debt एक सस्ता capital है, equity एक महेंगा capital है महेंगा capital तुम कम कर रहे हो सस्ता capital तुम बढ़ा रहे हो तुम्हारा overall cost of capital जिसको हम back बुला रहे है, जिसको हम KO बुला रहे है, वो कम कम होते जाएगा, ये देखिए आपका KO, क्या दिख रहा है आपको क्या नजर आ रहा है, आपको KO कम कम हो रहा है येस, my prince, KO कम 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 हो रहा है इसका मतलब आपको NOI approach में, NI approach में NI approach में, आपको KO धूर ना है क्योंकि यहाँ पर KO change हो रहा है आप देखिए, एक बार मैं सब कुछ रप कर रहा होता कि आपको clear हो येस, देखिए K उपर constant है KO केड़ी नीचे constant है दिख रहा है आपको, कि यही ऊपर constant है येस, सर KO केड़ी नीचे constant है बट क्यों, जो है, क्यों, वो changing है इसका मतलब, NI approach में last step होगा, finding क्यों कैसे find करेंगे, सर क्यों steps देखते, दोस्तों कैसे find करेंगे, क्यों steps देखते, दोस्तों ध्यान से सुनना, अभी सब लोग सबसे पैड़ा step लिखाए, EBIT सर, EBIT से क्यों शुरुवात किया सर आपको मैंने बताया था यादा रहा है कुछ, EBIT से क्यों शुरुवात किया दोस्तों, EBIT से इसलिए शुरुवात किया है because आपका operating part change नहीं होता है जो change होगा, वो financial part में change होगा इसलिए EBIT से answer शुरुवात होती है yes, EBIT में से less कर देंगे, interest मिल जाएगा EBIT, बट उसको बुला रहा है NI EBIT NI कैसे हो सकता है सर tax बरना पड़ेगा, no tax sir, EIT के बाद generally हम preference dividend बरते थे there are no preference shares किस ने बोला थेर, आजमिशन ने बोला there are two sources of finance, debt and equity तो preference है नहीं, तो preference dividend किसको देगा तू tax है नहीं, तो tax किसको pay करेगा तू इसका मतलब तेरा EBIT ही तेरे equity shareholders को available रहेगा तो इसलिए तू EBIT को बुला रहे है NI yes my friends so second step is EBIT which is NI which is nothing but EBIT minus interest on debt third step NI किसको बिलान करता है equity वालो को sir, तो value of equity निकाल लेते है, जिसको symbolically S बोलते है, S क्यों बोलते है sir equity shareholders होते हो इसलिए उसको S बोलते है, shares तो value of equity को S बुलाते है S is nothing but NI upon K यह formula है, NI upon K मतलभी EBIT upon K okay, then fourth step is value of debt D D is equal to interest upon KD sir, यह formula है ऐसा क्यों हो रहे sir, यह समझ नहीं रहे, sir, यह third step, fourth step कोई बात ही, ध्यान से सुनो fourth step पहले समझ लो, फिर third step समझ लेते fourth step बोल रहे, debt is equal to value of debt is equal to interest upon KD तो दोस्तों, यह interest का ही तो formula है interest is equal to क्या होता है, debt into KD होता है, debt into KD is interest, तो उसको modify करके debt is equal to बना दिया आपनने yes, और उपर वाला, नीचे वाला formula है उपर को logic को लगा दिया हमने नीचे debt है, उपर equity है नीचे debt था इसलिए KD लिखा है उपर equity है, तो K लिखना पड़ेगा denominator में, नीचे debt था तो numerator में interest आया, because debt वालों को interest पे होता है, उपर equity है तो obviously equity वालों को NI पे होता है इसलिए NI लिख दिया है यहाँ पर तो formula बन गया, NI upon equity, KD NI upon KD gives you equity नीचे बन गया, आपका interest upon KD gives you debt firm के पास, debt और equity को छोड़कर कुछ है ही नहीं, तो directly इन दोनों के value को add कर दो, value of firm मिल जाएगा, value of firm V is equal to S plus D बन जाएगा value of firm will be V is equal to S plus D what is S, value of equity what is D, value of debt जब तो equity का value और debt का value आड कर दोगे तो firm का value मिल जाएगा, chapter number 1 में भी लिखा था दोस्तो, value of firm is equal to VE plus VD, value of equity plus value of debt तो देखो, S plus D लिखा हुआ है and last step is Q, Q is equal to EBIT upon V into 100, logic क्या इसर इस formula का, overall cost of capital is equal to EBIT upon V into 100, तो एक काम करते हैं, overall capital में दोईतो capital है दोनों capital को denominator में डाल दो, S plus D दोनों capital को denominator में डाल दो S plus D, S plus D मतलब V बन गया ओके, यहां तक समझा सर दोनों capital के cost को numerator में डाल दो, दोनों capital के cost को numerator में डाल दो S का cost मतलब equity का cost आएगा NI मतलब EBT NI मतलब EBT और debt वालों का cost आएगा interest मतलब I, तो EBIT plus I is EBIT EBIT plus I is EBIT, S plus D is V Everyone, I hope you are understanding the logics of formula, these all formulas we have derived in our regular batches, और अभी भी मैं कोशिश कर रहो के मैं आपको थोड़ा सा इसका logical interpretation देदू, ताकि आप रटा ना मारो Yes, my friends, EBIT upon V in 200 gives you KO तो हम पौछ चुके KO की तरह यहां तक का story सब कुछ एगदम clear है, मतलब N.I approach second step क्या था, EBIT था, second step क्या था, EBIT minus interest EBT which is called as NI, because कोई tax नहीं है, कोई preferences नहीं है समझ गया है सब, अब NI किसको बिलों करता है, equity वालों को तो value of equity निकालो, value of equity का formula, S का formula रहेगा NI upon K, NI upon K, fourth step value of debt D is equal to interest upon KD, दोनों का हमें interpret कर सकते हैं, relate कर सकते हैं, easily समझ जाता है formula का logic तो यहां पर हमें value of debt और value of equity दोनों मिल गया, fifth step में निकालो V, V is equal to S plus D, because firm के पास debt और equity को छोड़ कर और कुछ नहीं है तो V is equal to S plus D, that is your step number 5, step number 6 is your Q, Q is equal to what? EBIT upon V into 100, step 6 में step 1 EBIT ले रहे, step 5 का V ले रहे और into 100 कर रहे, तो fifth, first step by fifth step into 100 कर रहे, that gives you your Q, yes my friends, cheap as sir, yes sir, makhan sir, सुन्दर बोल रहे, logic step 4, yes, बिल्कुल सही है, आपका step 4 का logic is interest का formula, interest is equal to debt into KD करते हैं, तो debt is equal to क्या होगा सुन्दर, interest upon KD होगा, yes, तो यह था दोस्त, आपका NI approach, NI approach समझ गया sir, बढ़िया है sir, NI approach में को चेज हुआ sir, इसलिए उदर heading में लिका हुआ है, capital structure affects back, क्योंकि क्यों change हुआ है sir, affects back में क्या होता है, क्यों change होता है, क्यों change होता है, क्यों change होता है, उसको बोलते है affects back, does not affect back में क्या होता है sir, क्यों constant होता है sir, does not affect back में क्या होता है, के वो constant होता है सब, तो एक काम करते NOI approach देखते हैं, जहां के वो constant है ओके, तो आप next step, जो next theory हम लोग देख रहें वो है NOI approach, net operating income approach पहला step, KD is always less than K, बिल्कुल सही है यही तो पढ़ाता अपनने, एक दम यही तो पढ़ाता अपनने उसके बाद बोला है, KD remains constant 3 को क्या लिखा हुआ है, आजन शंतरी बोलता है K increases as debt content increases, जितना तु डेट बढ़ाएगा के उतना बढ़ेगा क्यों बढ़ेगा स्थर, क्यों बढ़ेगा, डेट बढ़ाने पर क्यों बढ़ेगा सर because debt बढ़ाने से company का financial risk बढ़ता है equity investors को लगता है कि company का financial risk बढ़ रहा है तो उनके returns के expectation भी बढ़ते है इसलिए के ही बढ़ता है चाहिए तो bracket में जखेंगे due to higher financial risk higher financial risk, due to higher financial risk due to higher financial risk, क्यों बढ़ रहा है due to higher financial risk तो ऐसे case में यह आपका assumption number 3 आ गया assumption number 4 बोलता है market capitalizes पढ़ लो कुछ समझेगा नहीं बढ़ पढ़ लो market capitalizes the value of firm as a whole without giving importance to debt equity mix market firm को देखता है firm के debt equity को नहीं देखता है market firm को देखता है firm के debt equity को नहीं देखता तो इसलिए overall market का value firm का value firm का value same रहता है ऐसा यह बोल रहा है तो कोई बात नहीं चलो हम लोग in theories के मताबिक diagram को समझ लेते एक बार theory के assumption के मताबिक kd constant रहेगा बिल्कुछ सही है kd constant है उपर उन्हाने बोला था assumption में कि market firm को देखेगा firm के debt equity को नहीं देखेगा तो k.o constant है k.o constant मतलब overall cost of capital constant है और उन्हें बोला था कि जैसे जैसे debt बढ़ा होगे company का financial risk बढ़ेगा और company का financial risk बढ़ेगा तो k.o जो है वो बढ़ता जाएगा तो यह देखो बढ़ रहा है k.o तो आपको इस theory में दिया क्या रहेगा सर्फ केड़ी दिया रहेगा क.o दिया रहेगा दूरना क्या है last step क्या है इस theory का केई है sir last step था finding केई तो चलो जैसे last step पिछले theory में केई हो था यहाँ पर last step आएगा केई yes my friends तो अब आपका steps निकाल लेते NOI approach के step number 1 no change because operating part अभी भी same है तो EBIT से ही शुरुवात होगी step 2 no change EBIT minus interest gives you EBIT which is called as NI यहाँ तक step में कोई difference नहीं है third step आपको change करना पड़ेगा क्यों sir क्योंकि third step में लिका था value of equity S is equal to NI by KE यहाँ पर KE constant नहीं है KE change हो रहा है देखो KE constant नहीं केई change हो रहा है आपको KE धूनना है तो third step change करना पड़ेगा कोई बात नहीं कुछ और चीज तो constant है कौन सी चीज constant है क्यों constant है तो अगर KE constant नहीं था तो हम value of equity नहीं निकाल पाए मगर क्यों constant है तो हम value of firm निकाल लेंगे directly KE नहीं निकाल पाए value of equity के लिए मतलब KE यूज नहीं कर पाए value of equity के लिए KO तो यूज कर सकते value of firm के लिए तो value of firm निकालेंगे value of firm V is equal to क्या बोलेंगे EBIT by KO बोलेंगे सर ये कहां से आया सर ये फॉर्म ना कहां से आ रहा है ये पिछले तेयोरी का last step था KO is equal to EBIT upon V into 100 तो उसी को modify करके और यहां पर है B is equal to EBIT upon KO तो इससे मुझे value of firm मिल जाएगा fourth step change करने की जरुति है value of debt वहिती रहेगा interest upon KD सर वो same क्यों रहेगा सर because KD यहां पर constant है देखिए पिछले थेयोरी में भी constant था इधर भी constant है अगर constant है मतलब question में given रहेगा question में given रहेगा तो directly use हो सकता है तो directly use करकर value of debt निकाल लिया सर वापस से बता दीजीए सर इसका formula का logic क्या था interest के formula क्या था debt into KD था उसको modify करके debt is equal to बना दिया तो interest upon KD आजाएगा formula और आपका value of debt निकल जाएगा अब आपके पास पूरे firm का value है और debt का value है पूरे firm के value में से debt का value निकाल दो तो equity का value बचेगा पूरे firm के value में से debt का value निकाल दो तो equity का value बचेगा दोस्तों इसलिए मेरा fifth step रहेगा value of equity S is equal to V पूरे firm का value minus D is equal to debt का value तो बचा value equity का रहेगा ना तो value of equity is equal to V minus D because because V is equal to क्या पढ़ा था अपने पिछले थियोरी में S plus D V is equal to क्या पढ़ा था S plus D पढ़ा था तो S is equal to क्या होगा V minus D होगा न Yes, absolutely यहाँ पर सब कुछ समझ में आ गया Now, finally K ही निकाल सकते हैं हम लोग Finally, K ही निकाल सकते हैं क्या आपके पास value of equity S आच चुका है तो आप क्या कीजिए आप पिछले थियोरी का third step change कीजिए पिछले थियोरी का third step क्या था Sir, पिछले थियोरी का third step क्या था Sir, S is equal to Ni by K था, उसको modify करके K is equal to बना दीजिए, K is equal to Ni upon S into 100 हो जाएगा K is equal to Ni upon S into 100 हो जाएगा Sir, ये into 100 कहां से आया सर उसमें तो नहीं था, यहां क्यों आगया सर अरे K निकाल गयो तुम percentage में into 100 होगा इसलिए Ni upon S into 100 will give you K because पिछले थियोरी का third step क्या था S is equal to Ni upon K था उसी को modify करके अपन ने ये बना दिया दोस्तो I hope सबको इंदीली सबज़ना है और हमने done कर दिया है NOI approach NOI approach के 6 steps एक बार revise करेंगे और पिर आगे बढ़ेंगे EBT, बिल्कुल सेम था जो पहले था Ni में भी था दूसरा step EBT और Ni is equal to EBIT minus interest ये भी सेम था तीसरा step change करना पड़ेगा भी cost K नहीं दिया तो S नहीं निकल सकता है मगर Q भी आए तो V चो निकल सकता है V is equal to EBIT upon Q EBIT upon Q will give you V fourth step सेम रहेगा value of debt D is equal to interest upon KD value of debt D is equal to interest upon KD सेम रहेगा अब आपके बास पूरे firm का value रड़ी है और debt का value रड़ी है पूरे firm के value में से debt का value निकल लो equity का value आजाएगा value of equity S is equal to V minus D V minus D will give you S yes आपके पास S आचुका है अब last step निकालना है K निकालना है K is equal to एक काम कीजिए पिछले थेओरी का third step चेंज कीजिए पिछले थेओरी का third step यह रहा आपके सामने S is equal to N I by K इसको modify करके K is equal to बनाएए K is equal to N I upon S into hundred that will give me my K so these are the six steps of N O I approach yes my friends यहां तक कपाट तो बिल्कुल चबर्दस समझाए सर मख़न समझाए सर तो हमने क्या कर दिया हमने N I approach cover कर लिया बिल्कुल सही बोला सर हमने N O I approach cover कर लिया यह भी सही है सर अब हम लोग जाएंगे M M approach की तरफ M M approach दोस्तो is a refinement of N O I approach copy यह रहे copy of N O I approach okay सिर्फ दो अलग चीज़े वो बोलता है क्या बोलता है M M approach एक बार देखते है M M approach की तरफ assumption देख लो आपको समझ जाएगा कि यह बिल्कुल N O I का copy है बिल्कुल N O I का क्या है copy है यह देखिए first step KD is less than K बिल्कुल यह तो हमको पता है KD is remaining constant at all level of debt equity mix बिल्कुल सही है KD increases has joint content increase गर्स वो भी हमको पता है due to more financial risk यह तो अपने N O I में पढ़ा था न and last market capitalizes the value of without giving importance to debt equity mix इसलिए तेरा को constant होता है तो यह चारो चीज़े जो है यह N O I में अभी अभी तो पढ़ी थी बिल्कुल सेम as N O I लिख दीजिए same as N O I 1, 2, 3, 4 step assumptions जो है वो बिल्कुल सेम 5th assumption क्या बोलता है 5th assumption बोलता है market जो है capital market capital market मतलब share market share markets perfect है investors free है buy करने के लिए और sell करने के लिए जो भी secretism को buy और sell करना है कोई transaction cost नहीं लगेगा मतलब जितने भी secretism का value आपको purchase करना है that will be number of shares into price per share and जितने भी बेचने है that will be nothing but number of shares जितने बेचे into price per share वो पूरा आपके jam में आ जाएगा no transaction cost then investors personally borrow without restriction on the same terms as the firms do आपको ये sentence का मीनिग याद होगा दोस्तो investors को risk balance करने के लिए borrow करना पड़ता है MM approach में जब आप levered firm से unlevered firm की तरफ जाते हो तो obviously आपको levered firm में debt था unlevered firm में debt नहीं है तो debt के risk को match करने के लिए unlevered firm में जाते वक sometimes same terms and conditions पर borrow करेंगे जिस terms and conditions पर company borrow करता है इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि investors can personally borrow without restriction on the same terms as the firms do तो ये switching के वक्त काम में आता है switching के वक्त risk को match करने के लिए काम में आता है आपको याद होगा तो personal borrowing का बाता है risk को match करने के लिए switching के वक्त काम में आता है देन दोस्तों लास्ट लास्ट चीज क्या बोलती है same risk class दो companies same risk class में कवरेते हैं जब उनका capital employed same है और उनका EBIT भी same है तो उनको बोलते होमोजिनेस risk class मतलब same risk class का classification होमोजिनेस risk class same risk class का classification अब दोस्तों दो firms अगर same capital employed के है और same EBIT है तो उनका फिर्म को बोलते है same risk class according to MM approach होता है दोस्तों this theory is a copy of NOI approach आप exam में word copy मत लिखिए refinement लिखिए क्या लिखिए refinement मतलब क्या copy है बस लिखते हो तो refinement लिखते है ओके this theory is a refinement of NOI approach additionally यह दो ही बाते बोलता है मैं पहले से बोल रहो यह दोवाते बोलता है कांसी दोवाते बोलता है सरिए पहली बात यह बोलता है पहली बात यह बोलता है कि अगर दो firms जो है वो रिस्क क्लास उनका same है माने के उनका capital employed same है yes बिल्कुल सही है और उनका EBIT भी same है बिल्कुल सही है, दोनों बिल्कुल सेम है, capital employee सेम है, EBIT भी सेम है, तो ऐते करेंस में, उनका market price per share भी सेम ही होगा, उनका market price per share भी सेम ही होगा, दोस्तों, तो MPS is also same, price per share should be also same, MPS is also same, यह बोना चाहते हैं, कि दो परम है, capital employee सेम है, EBIT सेम है, तो यह दो company का market price per share भी सेम होगा, proposition number one, proposition number two बोलता है, if for any moment यह सेम नहीं है, proposition number two क्या बोल रहा है, कि कोई भी moment के लिए यह अगर सेम नहीं रहेगा, तो क्या होगा, तो market में arbitrage process शुरू हो जाएगा, और buying and selling शुरू हो जाएगा, और फिर उ उससे सेम हो जाएगा, लिखिए दिखा है कि दोस्तों, यहां पर लिखा है, if for any moment the market price per share is not safe, arbitrage process will make it same, sir, arbitrage process क्या होता है, sir, buying and selling को बोलते है, arbitrage process, buying and selling शुरू हो जाएगा, market में, खरीदारी, बिक्वारी शुरू हो जाएगी, खरीदेंगे वो शेस जिसका दाम कम है, बेचेंगे तो दाम कम होना चलो हो जाएगा, जिसको खरीद रहे उसका दाम कम है, तो उसका दाम बढ़ना चलो हो जाएगा, इसको बेच रहे उसका दाम कम हो रहा है, इसको खरीद रहे इसका दाम बढ़ रहा है, तब तक चलते जाएगा, जब तक दोनों के prices सेम नहीं हो अगर दो company जिसका capital employee same है जिसका EBITV same है तो इस theory के मताबिक उसका market price per share same होना चाहिए proposition number two बोलता है अगर कोई moment पर वो same नहीं है तो market में शुरू हो जाएगा dash arbitrage process buying करेंगे सस्ता share बढ़ना चालू हो जाएगा selling करेंगे महेंगा share कम होना चालू हो जाएगा और तब तक चलता रहेगा जब तक दोनों का price same नहीं हो जाथा that's called mm approach absolutely तो यह था दोस्तों आपका mm approach mm approach का diagram बिल्कुल NOI approach जैसा ही है नीचे KD constant है yes sir उपर को constant है yes sir और यहाँ पर के change होते जा रहा है बिल्कुल सही है mm approach के किसमे switching वाले questions आते levered firm से unlevered firm unlevered firm से levered firm सब कुछ class में solve किया था दोस्तों आप एक बार वापस practice कर लेना जो लोगों ने solve नहीं किया रहेगा मेरे class में नहीं रहेंगे कोई बात नहीं आप solve कर लेना study model से नहीं आएगा अगर आपको तो आप marathon refer कर लेना आपको समझ जाएगा yes friends so that is mm approach for you तो हम लोगों ने क्या कर दिया mm approach भी cover कर लिया है तो हमारे कितने theories cover हो चुके तीन theory cover हो चुके out of four अब बात करते हैं दोस्तों traditional approach की traditional approach बहुत easy है दोस्तों क्योंकि traditional approach में कुछ चीज़ पूशी नहीं सकते हो लोग traditional approach बहुत आसान है दोस्तों देखिए एक बाद traditional approach assumption क्या बोलता है traditional approach का यहां पर assumption बोलता है KD is less than K यह तो हमको पता है भाई कितनी बार बोलोगे KD less than K है बिलकुल हमें पता है दूसरा बोलता है assumption जिसको हम star mark करेंगे KD and K vary as per the debt equity mix with the change in debt equity mix your KD will also change your K will also change आपको याद होगा NI approach ने दोनों को constant assumed किया था NOI ने एक को change किया एक को constant रखा MM ने तो उसका copy कर लिया यह last approach बोल रहा है दोनों change हो जाएंगे KD भी same नहीं रहेगा KD भी change सेम नहीं रहेगा क्यों नहीं रहेंगे देखिए यहां पर KD बढ़ रहा है बढ़ रहा है लॉजिक वही है financial risk बढ़ रहा है यह लेवर तक constant रहता है एक लेवर तक आपको bank comfortably loan देता है फबस पर इस परसेंट लोन आप मांग रहे हो 90% आपके खुद के पैसे बैंक बोलता है ले लोन सर कोई problem नहीं 70% पैसे bank के 30% तुमारे bank बोलेगा क्या कर रहे हो सर मतलो न सर अब आप बोलहे हो 90 percent bank का 10 percent तुमारा bank बोल बैंक बोलेगा नहीं सर नहीं nous पिर हमारा costs भी बढ़ेगा सर क्यूंकि हमारा risk आप बढ़ा रहे हो तो हमारा cost भी बढ़ेगा इसवजे से केड़ी जो है केड़ी वो बढ़ना चलो हो जाएगा इसलिए ना केड़ी कॉंस्टेंट रहेगा आप सबको एकदम जबर्दस तरीके से समझा लेगा दोस्तो केड़ी और केड़ी बोथ वैरी तो ऐसे केस में ये थियोरी क्या करता है इसको तीन पार्टस में डिवाइड करत यह तो बिल्कुल NI approach जैसे हो गया लिखिये वहाँ पर phase 1 जो है वो NI approach जैसा है उस वक्त के ओ जो है वो falling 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 है yes my friends उसके बाद phase 2 को अगर मैं देखू तो नीचे केडी constant है बट उपर केई बढ़ रहा है नीचे केडी constant है उपर केई बढ़ रहा है तो दोस्तो phase 2 मुझे कैसा दिख रहा है NOI जैसे दिख रहा है तो NOI approach में तो को constant था तो गिरने वाला को अचानक से constant नहीं हो सकता वो गिरेगा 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 bottom level तक पहुचेगा और फिल rise करेगा तो जितना start of the stage था उतना ही end of the stage दिख रहा है मुझे मुझे जितना start of the stage की हो दिख रहा है उतना ही मुझे end of the stage की हो दिख रहा है उस angle से वो constant है अब third stage में नीचे केडी बढ़ रहा है उपर केड़ रहा है क्या कर रहे हो दोनों capital अगर cost में बढ़ेंगे दोनों capital के cost अगर बढ़ेंगे तो overall cost तो बढ़ने ही वाला है तो क्यों क्या होगा बढ़ते जाएगा बढ़ता जाएगा क्यों बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा because नीचे केड़ी बढ़ रहा है उपर केड़ी बढ़ रहा है एक बात सोचने लाइक है कि सर यह traditional approach में सर क्यूं practical question नहीं आ सकता क्योंकि दोस्तों तीनों चीज़े change हो रही है तो यह लोग देंगे क्या और पूछेंगे क्या और अगर इनने कोई question पूछ भी लिया न तो वो traditional approach का नहीं रहेगा भले यह लोग नाम लिखेंगे according to traditional approach यह लोगों को यह तो केडी देना पड़ेगा यह तो केडी देना पड़ेगा और केडी पूछेंगे कोई न कोई आइटम देंगे और बचावा आइटम पूछेंगे आपको तो वो traditional approach थोड़ना हुआ हो समझें तो इस पर practical question नहीं आ सकता बाकि जो भी दोना थे पड़े थे उसके steps को देख करी यहाँ पर कोई दो आइटम दिये रहेंगे और तीसरा आइटम दूढ़ना रहेगा तो steps तो वही यूज़ करना आपको जो न आई और नो आई म या तो केई देंगे केडी केओ या केई कुछ न कुछ देंगे और बचाओ पूछेंगे शेल यह गाईज हमारे चारो थेयोरीस कतम हो चुके हैं एन आई एन आई एन ओ आई एम एम अप्रोच एंड ट्राइशनल अप्रोच चारो भी अप्रोच इस हमने कवर कर लिए दोस तो और ने पढ़ा जो है हमारा वो है वो है हमारे लिए गोंस्तोmm want अप्रोच के अंदर ही with tax without tax तो आमने जो पढ़ा था वो था टाउट टाक्स विट टकस के किसमें नो दोस्ता आपको सिर्फ यह थी यह याद रखने पड़ेंगे यह याद रखने पड़ेंगे व उसमें टैक्स बेनिफिट एड़ कर दोगे तो लेवर्ड का वालुय मिल जाएगा जिसको गेड़ फिर्म बोलते तॉसली लेवर्ड क्या होता है लेवर्ड मतलब डेट के साथ अलेवर्ड मतलब विदाउट डेट वाली को नहीं पता होगा तो लिखिए विदाउट डेट without debt वाली firm को unlevered बोलते हैं levered मतलब with debt जिस firm के पास debt होता है उसको with debt levered firm बोलते है geared firm बोलते है और इसलिए ज़र VG लिखावा है value of geared firm जो firm के पास debt नहीं होता है उसे unlevered firm बोलते है तो unlevered firm के पास अगर debt नहीं है तो tax benefit नहीं मिल रहा है उसको और levered firm के पास अगर debt है मतलब उसको tax benefit मिलेगा बड़ जो मिलने वाला tax benefit है वो तो future years में मिलेगा future years का tax benefit का present value जो है उसको हम बुलारे present value of tax benefit present value of interest tax shield अगर आप unlevered firm के साथ add कर दोगे तो मुझे levered firm का value मिल जाएगा मुझे levered firm का value मिल जाएगा उस case में अगर आप unlevered company के साथ present value of interest tax shield निकाल लोगे यहाँ पर एक चीज़ लिखी नहीं आपको लिखना है क्या लिखना है सर present value of interest tax shield कैसे आएगा present value of interest tax shield आएगा debt into tax rate करकर डोंट वरी इसका हमने derivation class में किया था अगर आपको याद नहीं रहेगा या आपको डीप में नहीं जाना है तो कोई बात में directly लिख दीजिए क्योंकि यह revision session से हम regular में कितने डीप में जाएगे मेरा target था already एक घंटा 15 मिनिट में रुकने का मुझे पता है मैं रुकने नहीं वाला हूँ और शायद आपको भी पता रहेगा कि मैं रुकने नहीं वाला हूँ तो इसलिए हम चलते ही जा रहे चलते ही जा रहे ठीक है कोई बात में present value of interest tax shield is nothing but दोस्तो date into tax rate date into tax rate gives me present value of interest tax shield तो date amount into tax rate question में धूरने का multiply करने का उससे मिल जाएगा तुझे present value of interest tax shield जितना भी है लिवर्ट पर्म का value दिया रहेगा वो उसके साथ हैर कर देंगे तो लिवर्ट पर्म का value मिल जाएगा क्लपना क्या पूछ रहे सर प्रैक्टिकल कोश्चन्स जादा आते हैं एंड थियोरी कोश्चन्स के comparison में बिल्कुल नहीं कलपना आपके जो cma के syllabus है उसमें आपके paper pattern में कुछ पार्ट जो है वो objective है और कुछ पार्ट जो डिस्क्रिप्टिव पार्ट है उसमें पूरा का तो no doubt theory पर बहुत जादा weightage है इसलिए तो मैं एक नएक चीज समझा रहा था आपको theory का यह तो practical एक है बट बाकी theory के लिए मैं detail में इसलिए जा रहा था because आपके syllabus में theory को बहुत जादा weightage दिया हुआ है येस दूसरे formula दोस्तो cost of equity for levered pump जिसको k of geared pump बोलते k of geared pump के लिए आपको यह formula याद रखना पड़ेगा सरी यह formula क्या है k of un geared pump unlevered pump plus k of unlevered pump minus kd into debt upon debt plus equity into debt upon debt plus equity maturity मतलब यह बन गया debt equity ratio debt equity ratio आप multiply कर रहे हो इदर इसके साथ और जो भी value आ रही है उसको value of key unlevered के साथ क्या कर रहे हो एड कर रहे हो उसको तो आपको मिल जाएगा आपका geared from का के geared from के के मतलब levered pump का के लिए आपको unlevered pump का के लेना है प्लस unlevered pump के के में इसे kd less करना है तो आपको extra वाला पार्ट मिल जाएगा उसको debt equity ratio से multiply करना है बस उसके साथ add up कर देना है के of unlevered के साथ तो आपको geared from का के मिल जाएगा तो यह formula आपको use में नहीं आएंगे यह दोनों formula rarely rarely पूछते rarely पूछते पर अगर पूछ भी लिया तो बस याद रखिए formula 1 और formula 2 इतना ही formula जो आपको याद रखना पड़ेगा फिलाल के लिए इससे याद रख लिजिए formula book में update कर दीजिए और logic का अगर आपको refer करना तो वह तो regular बात करते दोस्तों आपके बचे concepts की बचे concepts में हमारे पास दोस्तों दो चीज़े इसको हम बोलते other important concepts other important में पहली चीज़ आती है financial break even point और दूसरी चीज़ आती है indifference point financial break even point क्या होता है sir एक ऐसा level of EBIT होता है जहां पर EPS एक plan का 0 होता है EPS एक plan का 0 होता है तो मैं बोलता हो वो let the EBIT be x x में से interest list कर देंगे ये bracket को क्या बुला सकते अगर EBIT be x बोल रहो और x में से interest list कर रहो तो bracket क्या है ebt है ebt को into one minus tax कर दिया तो क्या बन गया दोस्तों anything into one minus tax is after tax ebt को into one minus tax करेंगे तो EAT आ जाएगा earning after tax earning after tax में से अगर preference dividend list कर देंगे तो क्या मिलेगा दोस्तों अगर तुम statement visualize कर रहे हो तो earning after tax में से preference dividend list कर देंगे तो एनाय मिलता है प्रेफरेंस डिविडिट की आया सर आपने तो बहला था no preference share यहां पे सर आप PD list कर रहे हो no preference share मेरे लिए चार थियोरी के लिए था एनाय अप्रोच एनवाइ अप्रोच एमें अप्रोच एंड ट्रेडिशन अप्रोच इन चारो त्योरी का general अजम्षे में लिखा था देरा रोनी टू सर्श का finance debt and equity चैप्टर का अजम्षन नहीं हो पूरे एफम का अजम्षन नहीं हो येस तो यहां पर प्रेफरेंश आते हैं प्रेफरेंश डिविडेंट भी आता है तो गाइस यह मिल गया आपको आपका एनाय यह एनाय को अगर मैं divided by यह एनाय को अगर मैं divided by number of equity shares कर दूंगा तो क्या मिलेगा इस ए पीस को अगर मैं 0 रखदूंगा तो क्या मिलेगा फैनेश ब्रेक योण पॉइंट मिल जाएगा सर क्योंकि फैनेश ब्रेक इनाय पॉइंट पॉइंट यह आपका आता है ध्यान से सुनिए मेरी बात को व्यान से सुनिए मेरी बात को दोस्तों अपरेटिंग ब्रेक्वी यूंड पॉर्इंट से रिलेट करने की कोशिश कीजिए operating break you in point में sales में से आप less करते हो variable cost आपको मिलता है contribution minus करते हो fixed cost आपको मिलता है EBIT मतलब ही आप बोलते हो profit profit zero ऐसा level of sales को हम बोलते है operating break you in point ऐसा level of profit zero कौन सा level of sales है जिसमें profit zero है ऐसा कौन सा level of sales है जिसमें profit zero है उसको बोलते हो operating break you in point तो financial break you in point में मुझे financial part से start करना पड़ेगा वहाँ पर आपने operating part लिखा है तो यहाँ पर financial part लिखना पड़ेगा तो मैं शुरुआत करूँगा EBIT से less करेंगे interest मिलेगा EBIT मिलेगा tax मिलेगा EAT less करेंगे preference dividend मिलेगा NI इससे निकालेंगे EPS और हम क्या बोलेंगे EPS zero होना चाहिए ऐसा कौन सा level of EBIT EPS zero होना चाहिए ऐसा कौन सा level of EBIT आप समझ रहे बात को तो मैं उसी को आजिम कर रहा हूँ X और फिर solve कर रहा हूँ इसलिए मेरा फॉर्मला बन रहा है X minus interest यह मिल गया EBT into one minus tax यह बन गया EAT minus PD यह बन गया NI divided by number of shares यह मिल गया EPS और इसी EPS को मुझे क्या करना है इसी EPS को zero रखना है सर आपको मतलब NI को ही zero करना है क्या सर बिलकुल सही EPS zero रहेगा तो NI तो zero ही रहेगा न Yes वैसी भी यह number of shares opposite side जाके multiply हो के zero ही बनने वाले अगर आप इसको solve करोगे नीचे तो obviously number of shares into zero करकर obviously NI ही zero ले रहा सिर्फ define कर दोगता आप बोलोगे सच्छा लेवर पीबिएटी at which EPS दी zero समझे क्या hero everybody I hope concept दिलो दिमाग में जा रहे है और मज़ा आ रहा है Yes That is called as financial break one point for you अब आते है दोस्तों indifference point की तरफ indifference point indifference point मतलब क्या होता है ये देदो या वो देदो कोई फरक नहीं करेगा उसको बोलते है indifference point ये देदो वो देदो मतलब plan की बात कर रहा है plan A देदो या plan B देदो कोई फरक नहीं करेगा क्या मुझे financing करना है debt equity का proportion अलग-अलग है एक debt plan है एक equity plan है या तो इधर debt equity 60-40 है उधर debt equity 70-30 है तो दो plan अलग है मुझे दोनों plan में से कोई भी plan देदो मुझे कोई फरक नहीं करेगा उस चीज को बोलते है आप लोग indifferent point तो दो plan के बीच आप indifferent कब रहोगे दो plan के बीच सर हम indifferent रहेंगे जब दो plan का start और end same है सर दो plan का start EBIT XX दोनो plan का end EPS same है सर अगर दो plan के बीच EPS same मिल रहा है और EBIT same रखा है starting में तो मुझे दोनों में से कोई भी plan दे दो मुझे क्या फरक गिरेगा मेरा start same है मेरा end same है दोनो plan में EBIT EBIT same same EPS EPS जो भी आएगा same same आएगा तो मुझे क्या फरक गिरेगा मुझे plan A दे दो या मुझे plan B दे दो that is called as indifference point तो indifference point क्या बोलता है is that level of EBIT फिर से EBIT को एक साजिम करना पड़ेगा at which EPS under two plans is same याद रखिए indifference point कभी दो plan के बीश निकलता है indifference point कभी दो plan के बीश निकलता है जब कि financial break-event point के अंदर under a plan बोला था मतलब single plan के लिए निकलता है आप जब financial break-event point निकाल रहे थे तो एक single plan की बात कर रहे थे जब आप indifference point की बात कर रहे है तो दो plan की बात कर रहे है नीचे देख लीजिए plan A, plan B plan A का EPS ये सेम चीज जो यहाँ लिखी थी EPS वाली is equal to 0 के जगा is equal to दूसरा EPS लिख रहा है सर plan A का EPS अगर plan B का EPS में सेम रखता हूँ और obviously X का solve कर रहे है simultaneous equation solve कर रहे है X की value दून रहे है तो obviously बात है कि इसको मैं बुलाऊंगा indifference point बहुत मज़े येस दोस्तो ऐसे केस में हमने solve किया है पूरा का पूरा chapter येस इसके बाद ये कुछ theories है जो आपके syllabus में directly दिया नहीं है मैं अगर मैं आपको फिर भी brief out कर देता हूँ ये theories जो है ये आपके syllabus में नहीं है CA के syllabus में CA के syllabus में CA में के syllabus में directly दिया नहीं है बट मुझे डर है कि कही नहीं तक ही ये कुछ पूछ सकते पाट इसलिए मैंने trade-off theory और peaking order theory ये दोनों theory यहाँ पर आपके syllabus में रख दिये trade-off theory क्या बोलती है ध्यान से सुनो बहुत simple है trade-off का मतलब होता है balance करना trade-off का मतलब होता है balance करना तो दोस्तो ये theory बोलता है equity और debt के अंदर balance कर cost benefit देख और equity और debt के अंदर balance कर कभी भी याद रख जादा debt बढ़ाएगा तो financial distress बढ़ेगा और agency cost भी बढ़ सकता है तो no doubt about it तेरे को देखना पढ़ेगा financial break तो जादा debt बढ़ाएगा तो financial distress तो नहीं जादा बढ़ रहा है cost तो नहीं जादा आते हैं तुझे बट debt के साथ risk भी तो आता है debt के साथ bankruptcy का risk भी तो आता है तो तो थोड़ा सा balance कर cost benefit दोनों को देखकर balance कर इसलिए इसका नाम है trade-off theory trade-off theory बोलता है कि भाई थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है agency problem क्या होता है agency problem क्या होता है जब तुम तुमारे managers को appoint करते हो, board of directors को appoint करते हो तुमारे company manage करने के लिए तो वो क्या कर रहे है वो खुद का benefit आगे रख़ रहे है वो agent añ के, manager के मगर वो क्या कर रहे है personal benefit आगे रख रहें company का benefit बीच — रहे है इस problem को बोलते है agency problem problem और इस problem को sort करने के लिए जो cost लगता है उसको agency cost agency problem agency cost agency problem क्या होते है सर फिर से एक बार बताए है now sir agency problem का मतलब होता है यो हमारे board of directors होते नंग जिसको hem bood बोलते हैं वो bood board of directors क्या करते हैं उनके पास authority होती company को manage करने की तो वो क्या कर रहे हैं वो खुद का benefit आगे रख रहे और company का benefit पीछे रख रहे खुद के personal benefit के लिए decision making करेंगे और company के benefits को देखेंगे नहीं उसको बोलते agency problem और उस problem को solve करने के लिए company को कुछ cost इंकर करना पड़ता है उसको बोलते agency cost तो ये problems ये cost को देखना पड़ता है जब हम debt equity की बात करते तब और दोस्तो हमारे debt equity के case में trade-off theory में हमें दिख रहा है कि कुछ extent तक हमें benefit मिलता है अगर आप levered firm की बात करोगे देखो trade-off theory क्या कर रहा है debt equity में balance कर रहा है क्या कर रहा है debt equity में balance कर रहा है इसलिए उसका नाम है trade-off theory यह बोलता है यह जो unlevered firm है उसका value तो constant ही रहेगा जितना तुम debt बढ़ाते जाओगे उतना तुमारा present value of interest taxile बढ़ता जाएगा value of firm भी बढ़ता जाएगा no doubt about it तुमारे पास यहाँ पर value of firm बढ़ रहा है बढ़ रहा है मज़ा आ रहा है और financial distress आता जाएगा company में तो थोड़ा सा cost को देखते वे cost को देखते वे आगे बढ़ना चाहिए इसको बोलते trade-off theory cost benefit को देखते वे आगे बढ़ना चाहिए उसको बोलते trade-off theory yes दोस्तो peaking order theory बहुत simple है दोस्तो peaking order theory बोलता है एक order में fundraise कर एक order में fundraise कर वो order क्या है sir कोई भी expansion करना है तुझे आज से दो साल बात तुझे मश्तरी बाय करनी है तो सबसे फिले मश्तरी का पैसा internal financing से लाना चाहिए तुने internal financing का मतलब क्या होता है reserves and surplus reserves and surplus से लाना चाहिए अगर पैसा कम गिर जाए तो debt यूज़ करना चाहिए तो priority number 1 क्या है reserves and surplus मतलब internal financing priority number 2 क्या है machine के लिए पैसा कम गिर रहा है loan लेले भाई पैसा और भी कम गिर रहा है तो equity use कर equity issue कर equity issue करना according to this theory peaking order theory बोलता है asymmetric information is the biggest problem what is the meaning of asymmetric information किसी एक party के पास एक information है किसी और party के पास दूसरी information है market में uniformity है इने information की uniformity को बोलते है symmetry market में होता है asymmetric information तो जब आप ज़ादा share issue करते हो ना market में तो ये bad signal देता है market के लिए frequent issue of share is a bad signal for market जो company बार-बार share issue करता है investors को लगता है company में कुछ ने कुछ कट बढ़े financial problem है company में कुछ ने कुछ कुछ ने कुछ financial difficulty पेस कर रहा है company इसलिए frequent share issue करूं मत जो भी financing जो भी तुमारा expansion plan है मश्यरी बाई करना है दो साल बाद plant start करना है चार साल बाद start करना है तो पहले reserves and surplus से financing करो जो internally generated funds है न अपने profit जो अपने पास रखे गए न उससे financing करो और वह sufficient नहीं रहेगा न तो date low वह भी sufficient नहीं रहेगा न तो last option equity को रख यह होता है peaking order theory यह किस पर believe करता है earth symmetric information पर believe करता है यह बोलता है सभी parties के पास तेरा company का correct information नहीं है तो better रहेगा कि तू बार-बार share issue मत कर frequent issue of share is a bad signal for market इसलिए issue of share should be your last choice your first choice should be internal financing reserves and surplus your second choice should be debt and your last choice should be equity that's peaking order theory for you अब बचा एक ही part इस chapter का वो है आपका marginal cost of capital बहुत simple है दोस्तो marginal cost of capital बिलकुल weighted average cost of capital जैसे ही है अगर एक company के पास already 1000 करोड रुपई है और company ने additional 200 करोड रुपई raise किये डेट 100 करोड से और equity 100 करोड से issue किये और रिप्जाजार करोड रुपई है मैं example लोगा तो और बेटर समझेगा यह देखिये company के पास thousand करोड है company ने और 200 करोड raise किये तो company के पास बन जाएंगे 1200 crores यह जो 100 crores है यह already 300 से से लाय है debt equity preference debt से लाया 500 crore equity से लाया 300 crore preference से लाया 200 crore ठीक है 500 crore, 300 crore, 200 crore debt equity preference यह था आपका existing यह थे आपके existing capital अब company सोच रहे expansion करें expansion के लिए किता पैसा लग रहा है 200 crore रुपे लग रहा है expansion के लिए अब expansion का 200 crore company सोच रहे debt और equity से लाया जाए 100 crores from debt and 100 crores from equity अगर तुम्हें सिर्फ यह 200 crore का cost निकालने बोला है सिर्फ यह 200 crore का cost निकालने बोला है तो उसे बोलते है marginal back उसी को बोलते है marginal back marginal back is nothing but cost of raising additional rupee of capital मतलब नया पैसा रेस करने का cost the word marginal means additional आप सब को बताए तो पहले से पता है आपको यह तो foundation से पढ़ रहे आप यह तो marginal का मतलब होता है additional तो जब आप additional पैसो का ही cost निकालते हो उसको बोलते है marginal cost we compute cost of only additional और new capital under marginal back जिसको mvac बोलते है mvac stands for marginal weighted average cost of capital तो मेरे example में वो जो 100-100 करोड तुमने रेस किया था 200 करोड रुपे यह 200 करोड का अगर मैं वैक निकालू यह 200 करोड का ही अगर मैं weighted average cost of capital निकालू तो उसको बोलते है marginal back yes my friends ladies and gentlemen boys and girls are we clear are we done with our capital structure chapter everyone trade-off theory peaking order theory मैं नहीं रहते हैं भी मैंने cover कर लिया है because मुझे थोड़ा सा शक है कि कहीं आ गया तो क्या होगा तो मैंने आपको इसका just एक क्रत्स बता दिया कि क्या होता ही है एक बार यह theory पढ़ लेना तो थोड़ा बहुत idea आ जाएग आपको और कुछ नहीं अब जाए अब सबको समझाए क्या बख्षन जैसे आप जब मार्जिनल वैक बोलते हो चलो एक काम करते हैं मार्जिनल वैक की अद्टक मैं आपको थोड़ा सा एक कंसेप बता देता हूं मार्जिनल वैक की अभी अभी का example लेकर बता देता हूं कि अगर मैं sources of finance में सोर्स of finance में है कि यहाँ पर Amount रख दूं यहाँ पर प्रausoörtपोर्शन ले लूं और यहांपर मैंने इंडिविजुल प्रखा है यहां पर मैंने क्या क्या है इंडिविजुल प्रोट रखता है और last मैंने क्या क्या है प्रोटक्ट रख दिया है Him और दोस्तो sources of finance के अद्टक मैंने equity रखा 100 करोड देट रखा 100 करोड मेरे company के पास पैसा कितना था दोस्तो 1200 करोड था 1200 करोड मगर मैं उपर का 200 करोड का ही cost ले रहा हूं तो इसे बोलते marginal back इस case में यह total आएगा और proportion आएगा मेरा 0.5 proportion आएगा 0.5 सबोज equity का cost 14% date का cost 9% तो obviously यह आजाएगा 7% और यह आजाएगा 4.5% और मेरा overall cost आजाएगा 11.5% इस 11.5 को बोलते है marginal back इस 11.5 को बोलते है marginal back I hope सबको समझा है मैंने practical part लेकर बता लिए आपको कि marginal back कैसे निकलता है मेरे कंपरी के पास पहले जो existing 1000 करोड थे न उसमें date था preference था equity था मैंने एक भी चीज़ यहाँ पर नहीं लिए बिल्कुल भी नहीं real life में यह true नहीं है यह bookish ratio 2 इस to 1 रिश्वान इस परड़ आपको समझ जाएगा कि यह bookish ratio येस मेरे दोस्तों आप सबको समझा है कि एकदम अच्छी तरीके से marginal weighted average cost of capital overall capital structure chapter for you मेरे दोस्तों ये था मेरी तरफ से capital structure for you we took almost 1 hour and 45 minutes today but yes I'm sure extra half an hour दिया अपने 30 minutes extra दिया 30 minutes extra इसलिये नहीं दिया क्योंकि मैं slow पड़ा था 30 minutes इसलिये दिया because कुछ-कुछ जगा हमें detail में जाना पड़ा कोई बात नहीं आपके लिए 30 minutes extra दिये ना तो वह वसूल रहेंगे I hope सब चीजे आपको मक्तन की तरी से समझाओगा एना अप्रोच पड़ा हमने एनो आ अप्रोच पड़ा हमने ट्रेडिशनल थियोरी पड़ी हमने एन हमने पड़ा हमारा MM अप्रोच के अंदर भी with tax without tax तो NOI अप्रोच MM अप्रोच with tax without tax और ट्रेडिशनल थियोरी ये चार थियोरी पड़े हमने उसके पहले बहुत सारा थियोरी content पड़ा हमने उसके बाद हम इंडिफरेंस पॉइंट पे आए इंडिफरेंस पॉइंट पॉइंट फाइनेशल ब कर लिया दोस्तों सब कुछ आपके लिए capital structure लाले पार्ट से हमने कवर किया है yes so here here we can say that we have we have finished properly we have completed properly all clear all clear yes Pratik I will give you a b c analysis don't worry b m m p l have targeted that also for you so a b c analysis b mila आपको don't worry at all thank you so much thank you so much guys आप सबको समझा है मज़ा आया है that's more important we all were together right from beginning till end आप देख सकते हो कि हम सब लोग साथ में थे online थे कोई भी disconnect नहीं हुआ किसी ने भी रुका नहीं है end तक यह important है दोस्तों आप यह यह तेक अवे टेक अवे एक अवे यह कोई फोर्म में नहीं बताओंगा डेरेक्लि आपको conclusion लिख कर देदूगा यहां पर take away आपको क्या याद रखना है your take away yes your take away for today is little you can say emotional for me little name बहुत emotional है मेरे लिए ठीक है take away is remember this sentence guys this is your take away for today your take away for today is the show must go on the show must go on that is the take away for you today guys so take away for you today is the show must go on let me tell you guys what was my day today what was my day today early morning early morning बोलने से अच्छा रात कल रात दो बज़े जब मैं सो राता मुझे कॉल आता है मेरे मोबाइल पे और मुझे पता चलता है कि my very own uncle who is just 62 years old is no more दो बज़े रात में पता चलता है राद भर obviously सो नहीं पाते हैं or uncle my very own uncle I lost him today I went for the funeral I completed all the funeral obviously I have lot of emotions lot of respect for him I completed that but the show must go on so guys I was here in front of you completing all the responsibilities with the same momentum with the same laughter face I'm sure that you can't even understand me that my heart and mind is what was going on in my mind today's night and the whole day it was a very simple choice MEPL never stopped me I was telling myself sir take care sir but I cannot take today's lecture I can't take today's lecture we are all family but we all know one thing everything for students benefit we have to do the show must go on and isilie aaj choice rade ke baujud bhi wo choice select nekiya jo aapke benefit ke liye nahi hai wo select kiya jo aapke benefit ke liye hai sab kuch complete hua evening 4-5 o'clock I got free from all that things still in my mind in my heart I have the same emotion deeper emotion but when I was teaching you I was laughing when I was teaching you I was participating the wholeheartedly the way I participate every day so back of our life whatever we have the show must go on the show must go on we say back of your life you may have heard hundreds of thousands of hurdles but remember the show must go on you should study the way we at MEPL do we are there for students benefit the show must go on we say same you as student remember that aapke life me bhi 10 things aate honge penna he aapka show hai and the show must go on with this emotional take away today I will sign off I will sign off okay do take care of yourself guys see you tomorrow with more power thank you very much friends thank you very much bye bye